वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, I hope you all are doing well. मैं Shivangi Singh study for civil services में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, एग्जाम बहुत नजदीक है। हमारी तरफ से पूरा प्रयास जारी है कि आप तक सारी फ्री वीडियोस जल्दी से जल्दी पहुंचाई जाएं, जिससे आपका रिवीजन बहुत अच्छा हो जाए। तो इसी श्रृंखला में, इसी सीरीज में हम लेके आए हैं हमारा टेस्ट नंबर 15। ये भी 100 क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है, Polity से रिलेटेड ये हमारा टेस्ट है। बहुत बढ़िया क्वेश्चंस हैं, जिन्होंने टेस्ट 1 सॉल्व किया है Polity का टेस्ट नंबर 14, वो जानते होंगे अच्छे से कि सारे सवाल वो उस तरीके से फॉर्म किए गए हैं, उस तरीके से स्टेटमेंट्स बनाए गए हैं जहां पे आप फंसते हैं या फिर कोई फैक्ट आपको याद करने में परेशानी होती है। तो अच्छे से टेस्ट सॉल्व कीजिए आप और अपने मिस्टेक्स का पेपर बनाते रहिए। जो भी आपके सवाल गलत हो रहे हैं या जो आपको याद करने में दिक्कत हो रही है उसको एक जगह नोट कीजिए, जिससे एंड के वक्त आप उसको बार-बार रिवाइज कर पाएं। आप पूरा वीडियो आके आप बार, बाद में नहीं देखेंगे ना। तो बाकी जो भी आपका फीडबैक है कमेंट करें और अपना स्कोर जरूर कमेंट करें। चाहे आपके 2 क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं पूरे टेस्ट में से, उनको कमेंट जरूर करें कि मैंने इतने अटेम्प्ट किए और इतने ठीक हुए। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है, उसी से सही आकलन होता है, आपका एनालिसिस बहुत अच्छा हो पाएगा। बाकी तो एकदम बढ़िया से पढ़ाई करते रहिए, कोई लोड लेने वाली बात नहीं है। अच्छे से जैसा होगा सब बढ़िया होगा, आप सिर्फ मेहनत करते जाइए, एकदम खुश रहिए, एकदम हंसते रहिए बढ़िया से और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे टेस्ट नंबर 15 uppcs prelims परीक्षा 2023।
तो अब देखेंगे हम पीसीएस का 2023 का सेक्शनल टेस्ट 15 और ये हमारा Polity का टेस्ट दूसरा वाला है। एक टेस्ट हम Polity का ऑलरेडी कर चुके हैं और इसकी शुरुआत हम कर रहे हैं हमारे पहले सवाल से, जो कि है निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। संविधान के अनुच्छेद 338 क के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। 338 ए आर्टिकल के अंदर प्रोविजन है national commission for scheduled tribes का। संविधान के अनुच्छेद 331 के अंतर्गत लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया है। आर्टिकल 331। मैंने आपसे बोला है पहले कि आर्टिकल्स बहुत ज्यादा पूछता है, तो आपको बताना है कौन सा गलत है। देखिए बात दोनों ही ठीक है एकदम, तो ना तो पहला गलत है ना ही दूसरा गलत है, तो आंसर दोनों ठीक हैं। 338 ए जो है वो NCST national commission for scheduled tribes और 331 का प्रोविजन बनाता है कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन होगा कहाँ पे, लोकसभा में। तो दोनों आर्टिकल ध्यान रखना, जो आर्टिकल टेस्ट में पूछे जा रहे हैं खासकर वो तो भूलने ही नहीं है आपको। दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सा सांविधानिक निकाय है? स्टैट्यूटरी बॉडी बोल रहा है, कौन सी है? राष्ट्रीय महिला आयोग, नेशनल कमीशन फॉर विमेन, अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, national commission for scheduled caste और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। आप बताइए मेरे को इसमें से कौन कौन से स्टैट्यूटरी हैं बॉडीज। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा सी। क्यों? पहला, दूसरा और चौथा। तो तीसरा स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है इसका मतलब। तो आ, क्या बोलते हैं आपका जो national commission for scheduled castes है, ये वाला, ये एक प्रकार का कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है ये, ठीक है। और आपकी स्टैट्यूटरी बॉडीज कौन कौन सी हैं? ये है आपकी कमीशन फॉर विमेन, और ये इसकी स्थापना कब हुई आप एक बार वर्ष देख लीजिए इन सबके। तो ये जो है स्केड्यूल्ड कास्ट वाला, ये है आपका 2004 का। विमेन वाला कब का है? 1992। और आपका माइनॉरिटीज वाला है 1993, और आपका नेशनल ह्यूमन राइट्स वाला है आपका 1993 सेम। तो ये आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है, बस बाकी है। तीसरा, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. Lok Sabha में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण अनुच्छेद 330 में दिया हुआ है, ऐसा ही बोल रहा है। Reservation of seats for scheduled caste and scheduled tribes in the house of people. किसी जाति तथा जनजाति को अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति घोषित करने की शक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल के पास होती है। बोल रहा है power to declare any caste and tribe as scheduled caste और scheduled tribe rest with the governor of the concerned state. बताइए कौन सा ठीक है? ए ठीक है। आप ही बताइए, गवर्नर के पास थोड़ी होती है ऐसी कोई पावर? भाई रिजर्वेशन जो सीट्स का है वो आर्टिकल 330 में दिया हुआ है, ठीक बात है। आर्टिकल 341 क्लॉज 1 ये भी कहता है कि प्रेसिडेंट करेगा decide in consultation with governor, ठीक है। तो इसमें राज्यपाल का नहीं है हाथ, इसमें प्रेसिडेंट का है, तो याद रखना है आपको ये चीज। चलो, तो निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, select the correct option. Mayor के बारे में है सवाल। मेयर का कार्यकाल पांच वर्ष का है, टेन्योर जो है मेयर का। 76 संशोधन से नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। Municipalities were given the constitutional status by 76 amendment. यदि पंचायत और छावनी बोर्ड, बोर्ड के बीच कोई विवाद होता है तो अंतिम निर्णय केंद्र सरकार के अनुमोदन के अधीन राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है। कोई भी डिस्प्यूट अगर आता है पंचायत और कैंटोनमेंट बोर्ड के बीच में, तो final decision is to be taken by the state government subject to the approval by the central government. तो आप बताएंगे मेरे को इसमें से कौन सा सही है? सही है पहला और तीसरा।
दूसरा क्यों गलत है? अगर आप दूसरा भी नहीं बता पा रहे हैं तो फिर छोड़िए, पढ़ाई लिखाई बेकार है, ठीक है। आप जानते हैं पंचायत और ये म्यूनिसिपैलिटीज वाला, ये 1992 का है पहली चीज तो, और ये सेवेंटी फोर्थ से आपकी आती हैं म्यूनिसिपैलिटीज और सेवेंटी थर्ड से आपका आया था क्या, पंचायत, और दोनों ही उन्नीस सौ बानवे के हैं, याद रहेंगे। और टेन्योर आप जानते हैं मेरे का पांच साल का होता है। टेस्ट सीरीज को बहुत सीरियसली लीजिए आप। फिफ्थ, निम्नलिखित में से संवैधानिक प्राधिकरणों का चयन कीजिए। कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज बोल रहा है ये। राज्य निर्वाचन आयोग, स्टेट इलेक्शन कमीशन, राज्य वित्त आयोग, स्टेट फाइनेंस कमीशन, जिला पंचायत, डिस्ट्रिक्ट पंचायत। आप मुझे बता दीजिए कौन सा है इसमें से आंसर आपका। तो आंसर आपके तीनों ही हैं, आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज हैं तीनों, तो बहुत आसान है चीज भाई। डिस्ट्रिक्ट पंचायत कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है ना, तो वो हो गया इसी में इंक्लूडेड। सिक्स्थ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है, मतलब governor of the concerned state constitutes the finance commission. राज्य वित्त आयोग राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व के वितरण के लिए उत्तरदायी होता है। स्टेट फाइनेंस कमीशन है responsible for the distribution of revenue between the state government and the local government. Panchayat का चुनाव लड़ने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। The minimum age of a person should be 18 years to contest the elections of panchayat. हमारे लिस्टिंग वीडियो में आपको ये सारी के सारी चीजें मिल जाएंगी, हमने अलग-अलग से बॉक्स बना के कराया है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो अब आप मुझे बताइए इसका गलत विकल्प कौन सा है। सिक्स का आंसर हो जाएगा सी। बताइए उम्र कितनी होनी चाहिए? 18 तो कहीं भी नहीं है भाई, शादी की है बस 18 तो शायद, हाँ 21 है, वोटिंग की है 18, हाँ 21 साल होना चाहिए आपको अगर पंचायत का चुनाव लड़ना है तो। और स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है जिम्मेदार, आप जानते, जान, ध्यान रखिएगा। और गवर्नर जो है कंसर्न स्टेट का, वो वित्त आयोग को कॉन्स्टिट्यूट करता है फाइनेंशियल कंडीशंस को देखरेख करने के लिए आपके पंचायत की। ठीक है जी। सेवेंथ, निम्न में से कौन सा विकल्प सही है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत खंड स्तर पर पंचायत समिति का गठन किया जाता है। कौन से लेवल पे? ब्लॉक लेवल पे पंचायत समिति। पंचायत समिति के सदस्य पंचायत के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। The members of the panchayat samiti are elected by the members of the panchayat itself. राज्यपाल खंड और जिला पंचायतों की सीमाओं में परिवर्तन की अधिसूचना जारी करता है। जो गवर्नर हैं वो नोटिफिकेशन इशू करते हैं for the alteration in the boundaries of block and district panchayat. बताएंगे आप कौन सा है सही? सी हो जाएगा इसका आंसर। पहला और तीसरा सही है। देखिए जो मेंबर्स होते हैं ना पंचायत समिति के, आपको भी पता है वो मेंबर्स थोड़ी इलेक्ट करते हैं, चुनाव नहीं होता है तो डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। ठीक है, डायरेक्ट इलेक्शन होता है।
ये चीज आपको ध्यान रखनी है, तो ये आपका गलत हो गया। गलत जो चीजें होती है ना वो पेपर में बिल्कुल ठीक होती हैं। एट्थ, तिहत्तरवें संशोधन उन्नीस सौ बानवे के अंतर्गत वर्तमान में निम्न में से किन पूर्वोत्तर राज्यों में पंचायती राज संस्था नहीं है बोल रहा है। नॉर्थ ईस्ट में कहां पे नहीं है? मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, बताइए। तो इनमें से किसी में भी नहीं है। जो स्टेट्स हैं कोई पंचायत नहीं है वहां पे, कहां पे? मिजोरम, मेघालय और नागालैंड। तो ये आप तीनों याद रखना, ऐसे क्या याद रख लो, M M N, no panchayat. Ninth, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, select the correct option. Panchayati Raj व्यवस्था से संबंधित उन्होंने यहाँ पे समितियों के नाम दिए हुए हैं, आपको बताना है। बलवंत राय मेहता समिति त्रिस्तरीय पद्धति के बारे में बात की थी, थ्री टायर सिस्टम। अशोक मेहता ने प्रतिनिधित्व की पद्धति, reforms in the method of representation, और एल एम सिंघवी द्विस्तरीय पद्धति, two tier system, G V K Rao स्थानीय सुशासन पद्धति, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट सिस्टम। बताइए सही बोल रहा है। पहला बिल्कुल ठीक है, बलवंत राय मेहता समिति ने थ्री टायर सिस्टम की बात की थी। अब अशोक मेहता ने टू टायर की बात की थी, टू टायर। एल एम सिंघवी ने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की बात की थी, ये ये जो जो इनका बोला जा रहा है। और आपके जीवे के जीवे की जीवी के राव समिति ने क्या बोला था? ये प्रतिनिधित्व की पद्धति, reforms in the method of representation. तो ये सारे याद रखना, यहीं पे दिए हुए हैं, बस एक्सचेंज थे। टेंथ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Balwant Rai Mehta को भारत में पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार कहा जाता है, the architect of Panchayati Raj system, Balwant Rai Mehta. Bharat में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और आंध्र प्रदेश में प्रारंभ की गई थी। It was first started in Rajasthan and Andhra Pradesh. प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था और जवाहरलाल नेहरू ने विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश की थी। जवाहरलाल नेहरू ने रेकमेंड किया था डिसेंट्रलाइजेशन सिस्टम। आपको इनकरेक्ट बताना है कौन सा है, बताओ फटाफट, क्या होगा इसका आंसर? डी हो जाएगा। भाई जवाहरलाल नेहरू ने नहीं की थी, ये बलवंत राय मेहता ने की थी। बलवंत राय मेहता ने डिसेंट्रलाइजेशन की बात की थी। और ये तो तीनों पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ डेट याद रखना, राजस्थान का नागौर जिला और राजस्थान और आंध्र प्रदेश याद रखना, ठीक है। जो चीज स्टेटमेंट्स में दी हुई है वो छोड़ना जाना, वहीं से आने हैं सवाल। इलेवेंथ, निम्नलिखित में से कौन सा प्राधिकरण एक संवैधानिक निकाय नहीं है, स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है? राष्ट्रीय जांच एजेंसी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, नेशनल कमीशन फॉर एसटीज, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। अब ये गलत हो रहा है किसी का तो फिर गलत बात है, बताओ। इलेवेंथ का आंसर बी हो जाएगा ना, अभी ऊपर भी तो देख के आए हो इस चीज को। भाई स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं national investigation agency, disaster management और national commission for protection of child rights, ये 2007 वाला है। और आपकी जो ये है national commission for scheduled tribe. ये क्या है आप जानते तो हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, सीबी लिख रही हूं मैं इसके सामने, याद रखना, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये, बाकी ये सब स्टैट्यूटरी है। बारह, निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। जब मैं कराती हूँ आपको लिस्टिंग का वीडियो और मैं आपको बोलती हूँ कि क्रोनोलॉजी वाले क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तब आप मुझे लगता है ध्यान से सुनते नहीं है बात। संथानम, अशोक मेहता, जीवी के राव, हनुमंत राव, सबको अरेंज करना है। साल पता नहीं है तो अरेंज कर, कर नहीं पाओगे, साल पता है तो अरेंज कर ले जाओगे दो सेकंड में। अरेंज नहीं, नहीं अरेंज नहीं है, फर्स्ट सेकंड फोर्थ और थर्ड। अब सुन लो, संथनम इसका ईयर देख लो 1962, और आपका अशोक मेहता 1977, जीवे के राव 1985 और आपकी हनुमंत राव 1982। तो ये लास्ट में ये आएगा ना 85 वाला, याद हो जाएंगे। पहला आंसर। तेरहवा, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 1986 में एल एम सिंघवी की अध्यक्षता में लोकतंत्र और विकास के लिए पंचायती राज संस्थानों के पुनरुद्धार पर एक अवधारणा पत्र तैयार करने के लिए समिति नियुक्त की गई थी। 1986 में a committee to prepare concept paper on revitalisation of Panchayati Raj institutions for democracy and development under the chairmanship of L N Singhvi was appointed. फिर 1988 में राजनीतिक और प्रशासनिक ढांचे की जांच करने के लिए पी के थुंगन की अध्यक्षता में संसद की सलाहकार समिति की एक उप समिति गठित की गई थी। 1988 में एक सब कमेटी बनी of the consultative committee of parliament under the chairmanship of P K Thungon. फिर वी एन गाडगिल की अध्यक्षता में कांग्रेस पार्टी द्वारा 1988 में नीति और कार्यक्रम संबंधी समिति का गठन किया गया था, committee on policy and programmes in 1988 Congress party under the chairmanship of V N Gadgil. आप बताएंगे मुझे गलत कौन सा है? कोई गलत नहीं है इनमें से, तीनों बातें ठीक है। और थोड़ा सा ईयर याद रखो, 86, 88 और ये 88 गाडगिल वाली भी ठीक है। ऐसे भी आ सकता है सवाल कि गाडगिल कमेटी किससे रिलेटेड है, कस्तूरी रंगन रिपोर्ट आया हुआ है ना सवाल, कमेंट करके बताओ जरा मुझे किससे रिलेटेड है। फोर्टीन्थ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Panchayati Raj को सफलतापूर्वक कार्य करने के लिए स्थानीय जनता के पूर्ण सहयोग की आवश्यकता होती है, भाई full cooperation of local people is required. Panchayati Raj शक्तियों के विकेंद्रीकरण, लोगों की भागीदारी एवं सामुदायिक विकास का प्रतिनिधित्व करता है। पंचायती राज क्या करता है? Decentralisation of powers, people's participation, community development. और ग्रामीण स्थानीय शासन का पंचायती राज नामांकन महात्मा गांधी के सुझाव पर किया गया था। जो पंचायती राज नॉमेनक्लेचर है ना रूरल लोकल गवर्नमेंट का, was the result of Mahatma Gandhi suggestion. Incorrect पूछ रहा है कौन सा है? कोई भी नहीं है इनमें से। सुनने में अच्छी नहीं लग रही है ये बातें, कई बार जो सुनने में अच्छी होती है ना बातें वो सही होती हैं एकदम। तो ये ठीक है बिल्कुल, गांधी जी ही तो थे, बहुत ज्यादा लोकल गवर्नमेंट पे एम्फेसिस करते थे वो।
डीपीएस में भी तो डाला हुआ है। फिफ्टींथ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अब अशोक मेहता ने भारत की आत्मनिर्भर समाज व्यवस्था का वर्णन करते हुए कहा था कि भारत की ग्राम व्यवस्था छोटे-छोटे गणतंत्र हैं। अशोक मेहता ने क्या बोला था? India's village system is small small republics. कितना अच्छा बोला। भारतीय संविधान ने अनुच्छेद 40 के तहत राज्य को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का अधिकार है, अंडर आर्टिकल 40 डीपीएसपी है ना, अभी तो बोल रही थी मैं ऊपर। और भारतीय संघात्मक व्यवस्था में तृतीय तल वर्ष उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के माध्यम से वर्ष तिरानवे में जोड़ा गया था। जो थर्ड टायर है इंडियन फेडरल सिस्टम का, थर्ड टायर क्या है? पंचायती राज तो है थर्ड टायर, वो कब जोड़ा गया था? सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में से जोड़ा गया था, ये बोल रहा है ये। बताओ इनकरेक्ट कौन सा है? पहला है इनकरेक्ट। क्यों? क्यों है पहला इनकरेक्ट? ये चार्ल्स मेटकाफ ने कहा था, ना कि अशोक मेहता ने। चार्ल्स मेटकाफ जानते हैं आप कौन थे? गवर्नर जनरल रहे हैं भारत के, नहीं रहे हैं वाइसरॉय? उन्होंने कहा था कि जो भारतीय ग्राम व्यवस्था है वो छोटे-छोटे गणतंत्र हैं। चलिए बाकी दोनों चीजें याद रखिएगा। चालीस डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्व। सोलवा निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। राज्य के विधानमंडल को पंचायतों की संरचना के संबंध में प्रावधान जारी करने का अधिकार प्राप्त है। जो लेजिस्लेचर है ना स्टेट के, they have the right to make provisions regarding composition of panchayats. Seventy third संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के प्रावधान के अनुसार 10 लाख से कम जनसंख्या वाले राज्यों में मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन नहीं किया जा सकता है। वो बोल रहा है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के according panchayat can not be constituted at intermediate levels in the states with the population is less than 10 lakhs. अगर पंचायत भंग होती है तो 3 माह की अवधि में निर्वाचन करना अनिवार्य होगा। मतलब if the panchayat is devolved dissolved then it is mandatory to contest elections within a period of 3 months. तो बताइए क्या हो जाएगा इसका गलत? इसका आंसर सेकंड और थर्ड गलत है। पहली चीज तो ये कहीं भी 3 माह की अवधि नहीं है, 6 मंथ्स है अगर पंचायत भंग हो जाती है तो। और प्रावधान क्या था, जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट आया था 1992 का, पंचायत कहाँ नहीं कॉन्स्टिट्यूट हो सकती जहां पे पॉपुलेशन 10 लाख से नहीं 20 लाख से कम हो। और ये बिल्कुल ठीक है, लेजिस्लेचर ऑफ द स्टेट, मतलब स्टेट लेजिस्लेचर के पास है ना, सेंटर थोड़ी देखेगा ये सब, तो याद रखना ये गलत है और ये गलत है। सेवनटीन्थ, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 345 के अंतर्गत राज्य की राजभाषा या भाषाओं को अपनाने की प्रक्रिया दी गई है। आर्टिकल 345 में प्रोसीजर दिया गया है for adopting the official language और लैंग्वेजेस ऑफ द स्टेट।
बोडो भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में एक मान्यता प्राप्त भाषा है। Bodo language is recognised language. संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस, तीन सौ उनचास के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा। 349 में ऐसा बोला गया है कि जो स्टेट है वो ट्राई करेगा to arrange adequate facilities of education in mother tongue at the primary level of education. 1955 में बाला साहेब गंगाधर की अध्यक्षता में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 के अंतर्गत प्रथम राजकीय भाषा आयोग का गठन किया गया था। बाला, बाला साहेब गंगाधर खेर के under official language commission constitute हुआ था 1955 में आर्टिकल 344 के अनुसार। आपको गलत बताना है कौन सा है, बताइए। सी गलत है, ये वाला। क्यों ये गलत क्यों है? आर्टिकल गलत दिया हुआ है इसमें। आर्टिकल 350 ए है ये, ना कि तीन सौ उनचास। बाकी बोडो लैंग्वेज है, 345 क्या है आप जानते हैं, और 350 ए कहता है कि हर स्टेट अरेंज करेगा कि बिल्कुल मदर टंग में प्राइमरी लेवल पे एजुकेशन दी जाए। और ये आपको याद रखना है, 344 आर्टिकल का नाम, बाला साहेब गंगाधर खेर का नाम, और 1955 में पहला ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन आया था, ये इंपॉर्टेंट है ये। बाकी गलत आपका ये वाला है। चलिए एटीन्थ, बानवे संशोधन अधिनियम 2003 के संबंध में सही विकल्प का चयन करना है, करेक्ट ऑप्शन। चार भाषाओं को संविधान की आठवीं सूची में जोड़ा गया था, four languages were added to the eighth schedule. इसके द्वारा संवैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त भाषाओं की कुल संख्या बढ़कर 22 हो गई थी। टोटल नंबर जो थी वो 22 हो गया था। बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था, इसके द्वारा बोल रहा है। तो बताइए मुझे आप इसमें से सही कौन सा है? ठीक है, तीनों। देखो चार लैंग्वेजेस जोड़ी गई थी, डोंगरी, मैथिली, संथली, बोडो। उसके बाद क्या हुआ था, ये बीडीएमएस, मैंने इसकी एक ट्रिक है, बीडीएमएस, बीडीएमएस ऐसे याद कर लो, ये इकट्ठा जोड़ी गई थी भाषाएं, फिर बढ़ के बाईस हो गई थी। और ये नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2003 से हुआ था, ये याद रखना, सवाल आएगा। और चार लैंग्वेजेस ऐड, ऐड हुई थी तो वो 1 2 3 4 हैं बीडीएमएस, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथली। अब वो क्या करेगा, वो पूछेगा नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट अब कराया तो था, पिछले टेस्ट का क्वेश्चन नहीं ध्यान है, उसमें नेपाली लिखा हुआ था संथली की जगह। तो ऐसे ऐसे सवालों से भी थोड़ा सा आपको परेशान करेगा। परेशान आप होंगे नहीं क्योंकि आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। चेहरे पे बनी हुई है स्माइल या नहीं? 19, निम्नलिखित भाषाओं को उनके शास्त्रीय भाषाओं के रूप में घोषित करने के वर्ष के आधार पर कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। देखा कैसे कि कौन से साल उनको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिला, ऐसे अरेंज करना है आपको तमिल, संस्कृत, कन्नड़, कन्नड़ और मलयालम को। तो ठीक है, ये वाला तो मैं आपको बता देती हूँ फटाफट इसके साल, जिससे आपका टाइम ना वेस्ट हो। तमिल को कब मिला? 2004 में। संस्कृत को कब मिला? एक साल बाद 2005 में। कन्नड़ को कब मिला? तीन साल बाद 2008 में। मलयालम को कब मिला? 2013 में। और एक भाषा और देख लीजिए, उड़िया, इसको कब मिला? 2014 में। सारी याद कर लो, पाँच है ये। चलिए ट्वेंटी, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने पहली बार संसद की संवैधानिक संशोधन शक्ति को सीमित कर दिया था। गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पावर जो है पार्लियामेंट को, उसको लिमिट कर दिया था। भारत की संसद नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है। The parliament of India can amend the fundamental rights of citizens. Sikkim को छत्तीसवें संशोधन अधिनियम 1975 द्वारा भारतीय संघ के बाईसवें राज्य के रूप में शामिल किया गया था। सिक्किम जो है ट्वेंटी सेकेंड स्टेट बना था हमारा थर्टी सिक्स अमेंडमेंट से। मणिपुर को तिरपनवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी द्वारा भारत संघ के तेईसवें राज्य के रूप में शामिल किया गया था। ट्वेंटी थर्ड स्टेट बना था इंडियन यूनियन का by the fifty third amendment act of nineteen eighty six. तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? गलत कौन सा है? डी गलत है। ये मणिपुर नहीं था, ये मिजोरम होगा, जिसको ट्वेंटी थर्ड स्टेट के रूप में जोड़ा था फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट से। बाकी ठीक है, बिल्कुल देख के जाना, ठीक है। सिक्किम बाईसवां स्टेट थर्टी सिक्स से, और गोलकनाथ वाला, और हाँ गोलकनाथ का आपको साल बता देती हूँ मैं, एक मिनट, नाइनटीन सिक्सटी सेवन। याद रहेगा इतना? याद रहेगा। ट्वेंटी वन, निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। Arrange the following in the chronological order. Cases दिए हुए हैं ये, गोलकनाथवाद, सज्जन सिंहवाद, शंकरी प्रसादवाद, केशवानंद भारती वाद। साल पता होने चाहिए, इतनी सी बात है तो। आंसर बी है इसका। क्यों है ये देख लो। गोलकनाथ अभी ऊपर बता के आई हूं मैं, 1967। सज्जन सिंह 1964, शंकरी प्रसाद 1951, और ये तो आपको पता ही है, ये भी नहीं पता है क्या, 1973। तो हो गया अरेंज। बाईसवां, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। भारतीय संविधान में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रावधानों के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन कैसे, कहां से अमेंड हो सकती है, कौन से आर्टिकल से? 368 से। संसद में किसी, किसी भी एक सदन में संविधान में संशोधन की पहल की जा सकती है, मतलब किसी भी एक हाउस में आप इनिशिएट कर सकते हो initiative to amend the constitution. Twenty four, चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर और एक सौ एकवें से दो हज़ार सोलह के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ को संशोधित किया गया था। मतलब वो बोल रहा है कि आर्टिकल 368 को अमेंड किया था ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से और 101 से। तो आपको बताना है करेक्ट कौन सा है।
पहला और दूसरा ठीक है। तो ये तो तुम्हें पता होगा ही होगा। देखो आर्टिकल 36 368 को जो अमेंड किया था वो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ने किया था 1971 में और फोर्टी सेकेंड ने किया था। याद रखना ये चीज, चौबीसवें ने किया था और बयालीसवें ने किया था, ना कि इन दोनों ने। ठीक है, ये चीज याद रखना। आर्टिकल 368 को चौबीसवें प्लस बयालीसवें ने, नॉट 101 ने। ठीक है, चलो 23, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में राष्ट्रीय शब्द ब्रिटिश शासन के विरुद्ध प्रतिक्रिया से प्रभावित था। वो कह रहा है the word national in Indian National Congress was influenced by the reaction against the British rule. एक पार्टी को एक राज्य पार्टी के, कोई पार्टी है पर्टिकुलर, उसको एक राज्य पार्टी के रूप में तभी मान्यता दी जा सकती है जब उस पार्टी ने संबंधित राज्य के किसी आम विधानसभा चुनाव में डाले गए कुल वैध वोटों का कम से कम 6% हासिल किया हो। देखो कितना सिक्योर किया हो, at least 6% of the total valid votes polled in any general assembly election. किसी पार्टी को एक राज्य पार्टी के रूप में तभी मान्यता दी जा सकती है जब वह पार्टी संबंधित राज्य के किसी भी आम विधानसभा सभा चुनाव में कम से कम 2 सीटों पर सफल रही हो। प्रतिशत ऊपर दिया हुआ है और सीट्स कम से कम 2 होनी चाहिए। बोल रहा है इनकरेक्ट कौन सा है? कोई भी नहीं, ठीक है तीनों बातें। भाई ये तो, ये तो कॉमन सी बात हो गई ना, और ये दोनों पता होनी चाहिए, सीट्स 2 होनी चाहिए, क्या बोलते हैं किसी जनरल असेंबली इलेक्शन में, और पोलिंग कितनी होनी चाहिए, 6% की एटलीस्ट फेवर में, बस तो नेशनल पार्टी बन जाएगी। 24, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। निर्वाचन आयोग राजनीतिक दलों का पंजीकरण करता है। इलेक्शन कमीशन क्या करता है? रजिस्ट्रेशन करता है पॉलिटिकल पार्टीज का। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1956 राजनीतिक दलों के पंजीकरण का प्रावधान करता है। The representation of the people act 1956, it provides for the registration of political parties. एक राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक दल वह है जिसे कम से कम 4 राज्यों में मान्यता प्राप्त हो। मतलब नेशनल लेवल पॉलिटिकल पार्टी वो है जो 4 स्टेट्स में रिकॉग्नाइज्ड हो। करेक्ट बताओ कौन सा है? पहला और तीसरा। दूसरा क्यों गलत है? आपको पता तो होगा रिप्रेजेंटेशन एक्ट कौन सा है? 1951, नॉट 1956। बाकी ठीक है दोनों। चलिए 25वां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। निर्वाचन आयोग को भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा देने का अधिकार है। Election commission has right to give national और regional party status to various political parties of India. PV Narasimha Rao independent labour party के संस्थापक थे। PV Narasimha Rao is the founder of independent labour party. दलीय व्यवस्था के द्वारा ही लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्थाओं में सत्ता का गठन एवं सरकार का संचालन किया जाता है। In the democratic political systems power is formed and the government is run through the party system. गलत बताना है कौन सा है?
बी गलत है। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किसने की थी? पीवी नरसिम्हा राव ने की थी क्या? एक minute, B R Ambedkar, not PV Narasimha Rao. ये और ये ठीक है। 26, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन कीजिए। सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। दल बदल निरोधक अधिनियम 15 फरवरी 1985 को अधिनियमित किया गया था। Anti defection anti defection law was enacted on 15 Feb 1985। राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्रथम बार वर्ष 1985 में दी गई थी। पॉलिटिकल पार्टीज को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन कब दिया गया था? 1985 में पहली बार। आंसर जल्दी बताओ, ये तो आसान सवाल है। ठीक है दोनों, क्या इसमें कुछ गलत नहीं है भाई। एंटी डिफेक्शन लॉ इनैक्ट हुआ था 15 फरवरी 1985 को और पॉलिटिकल पार्टीज को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन कब मिला? 1985 में। तो दोनों 1985 से रिलेटेड है, याद रखो जरा। 27, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। Select the correct option. Jammu एवं कश्मीर में दल परिवर्तन विरोधी विधि को 1979 में अधिनियमित किया गया था। एंटी डिफेक्शन लॉ जम्मू कश्मीर में 1979 में आया। विपक्ष के नेता की मान्यता प्राप्त करने हेतु लोकसभा अध्यक्ष द्वारा घोषित संबंधित राजनीतिक दल के लिए सदन की अधिकतम सदस्य सीमा का न्यूनतम 10% हासिल करना अनिवार्य है। मतलब अगर आपको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनना है तो political party needs at least 10% strength of the house. उन्नीस में कामराज योजना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जीवंत बनाने और राष्ट्र विकास के योगदान करने में वृद्धि करने के लिए तैयार की गई थी। 1963 की जो कामराज स्कीम थी that was formulated to revitalize the Indian National Congress and increase its contribution to the national development. सही बताओ कौन सा है? सारे ठीक हैं भाई, बड़े इंपॉर्टेंट हैं सारे, याद रखना। ये 10% वाली स्ट्रेंथ याद रखना। कांग्रेस को इतनी भी नहीं मिली थी, और अब की बात कर रही हूं मैं, तब की नहीं। और ये कामराज योजना याद करना, डायरेक्ट पूछ सकता है कामराज स्कीम किससे रिलेटेड है, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। Select the correct option. Bharat के संविधान का अनुच्छेद 324 भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना का प्रावधान करता है। आर्टिकल 324 जो है it provides for the establishment of election commission. Bharat के निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। Chief election commissioner and other जो बाकी के अदर इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, they are appointed by the president under the law made by the parliament. Bharat के निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष तक की आयु तक होता है, जो भी पहले हो, 6 इयर्स और 65 years of age, whichever is earlier. Answer please. Answer is D. बहुत बढ़िया सवाल कराए जा रहे हैं आपको, तो तारीफ मैं अपनी खुद कर रही हूँ, पर अब क्या करें, आप लोग करते नहीं हैं।
ठीक है, छह साल पैंसठ साल ध्यान रखना, 324 याद रखना, और प्रेसिडेंट साहब करते हैं लेकिन लॉ बनाते हैं, लॉ बनाती है पार्लियामेंट उसी के अंडर। ये यहाँ पे खेलेगा आपसे वो, ये इसलिए पॉइंट्स दिए हुए हैं, ऐसे नहीं दिए हुए हैं कि चलो ठीक है टाइम पास कर लेते हैं टेस्ट बना के। 29 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। मुख्य चुनाव आयुक्त को उन्हीं तरीकों से पद से हटाया जा सकता है जो अनुच्छेद 124 में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने के लिए वर्णित है। मतलब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसको हटाने के लिए सेम प्रोसीजर अपनाना होगा जैसे रिमूवल ऑफ जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट का है आर्टिकल 124 के अकॉर्डिंग। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद के दोनों सदनों के सदस्यों की एक तिहाई बहुमत द्वारा प्रमाणित कदाचार के आधार पर पदच्युत किया जा सकता है। कैसे रिमूव कर सकते हैं? The ground of proved misbehaviour. Certified कौन करेगा? एक थर्ड मेजोरिटी मेंबर्स की बोथ द हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट की। और निर्वाचन आयोग के अन्य आयुक्तों को मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। बाकी के कमिश्नर्स कैसे रिमूव हो सकते हैं? By the president on the advice of chief election commissioner. बताइए गलत बताइए कौन सा है इसमें से। देखिए बी गलत है, अब ऐसा नहीं है हर एक में ऑल ऑफ द अबव और नन ऑफ द अबव हो जाएगा। एक तिहाई बहुमत नहीं चाहिए, टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए। बाकी सब कुछ बिल्कुल ठीक दिया हुआ है और आपको थोड़ा सा याद करना है ये ढंग से। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए 30, निम्नलिखित में से किस प्राधिकरण से संबंधित चुनाव भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न नहीं कराए जाते हैं? वो पूछ रहा है election related to which of the following is not conducted by election commission of India. राज्य विधानमंडल, स्टेट लेजिस्लेचर, नगरपालिका, म्युनिसिपैलिटी, उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। किसके नहीं कराते हैं बताओ भाई? नगर पालिका का नहीं कराते हैं। अब elections Lok Sabha, Rajya Sabha, state legislature, legislative assembly, president, vice president और पंचायत और म्युनिसिपैलिटी का कौन करवाता है? पंचायत का भी नहीं कराता, ये कराता है आपका स्टेट इलेक्शन कमीशन। बाकी का ये कराते हैं, ये आपके निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन कराता है बाकी का, ठीक है। चलो इकतीसवां देखो, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय राष्ट्रपति द्वारा लिया जाता है। Decision to disqualify, disqualify a person declared a criminal by a court of law from contesting the elections is taken by the president. Bharat में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार दोनों ही संवैधानिक अधिकार हैं, मतलब राइट टू वोट भी और राइट टू बी इलेक्टेड दोनों कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, कह रहा है। और इकसठवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनासी के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था और ये प्रावधान 28 मार्च 1989 को लागू किया गया था। वोटिंग एज जो थी वो 21 से 28, 18, 18, सॉरी मैंने 28 बोल दिया क्या, नहीं, हाँ 18, 18 सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट से हुई थी। तो बताओ कौन सा सही है? बी ठीक है, सेकंड और थर्ड, पहला क्यों गलत है? जो डिसीजन है कि कोई पर्सन डिस्क्वालिफाइड है वो प्रेसिडेंट नहीं लेंगे, वो आपका पार्लियामेंट लेगी, नॉट प्रेसिडेंट। ठीक है, 32 देखो, संविधान के अनुच्छेद 326 के अंतर्गत वयस्क मताधिकार को मान्यता दी गई है। अडल्ट फ्रेंचाइज किसमें रिकॉग्नाइज है? आर्टिकल 326 में। वर्ष 1990 में गठित दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध निर्वाचन सुधारों से था। Dinesh Goswami committee constituted in the year 1990 was related to electoral reforms. 16 अक्टूबर 1989 को सर्वप्रथम निर्वाचन आयोग में दो अतिरिक्त निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की गई थी। For the first time two additional elected commissioners, election commissioners additionally add हुए थे। इलेक्शन कमीशन ने इनको अपॉइंट किया था। तो ये पूछ रहा है कौन सा सही है, बताओ। तीनों ठीक है, ठीक है, और तीनों आपको ध्यान रखने हैं। 33 देख लो अब, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। लोक सेवाओं में सुधार के लिए पीसी होटा समिति का गठन वर्ष 2004 में किया गया था, ठीक है। और आपका पीसी होटा पूछ रहा है किससे रिलेटेड है? रिफॉर्म ऑफ civil services से। अब सही है या नहीं आप बताओगे। भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत भारत में पहली बार लोक सेवा, लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को में के व्यय राज्य की संचित निधि पर भारित होते हैं। जो एक्सपेंडिचर है यूपी पब्लिक सर्विस कमीशन का, वो चार्ज होता है कंसोलिडेटेड फंड पे। उत्तर प्रदेश के राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों का विस्तार उत्तर प्रदेश विधानमंडल द्वारा किया जाता है। The functions of the State Public Service Commission of Uttar Pradesh can be expanded by the Uttar Pradesh legislature. बताइए कौन सा गलत है? देखिए सेकंड गलत है। वजह जो 33 देख रहे हैं हम, हाँ, पब्लिक सर्विस कमीशन जो पहली बार आया था वो आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से, ना कि एक्ट ऑफ 35 से। बाकी सारी चीजें बिल्कुल ठीक दी हुई हैं। आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Bharat के भारत के राष्ट्रपति के अनुमोदन से किसी भी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्य संघ लोक सेवा आयोग को सौंपे जा सकते हैं। जो फ़ंक्शंस हैं किसी भी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के, उनको आप यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को दे सकते हो with the approval of the president of India. और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पदच्युत करने में संसद की कोई भूमिका नहीं होती। Parliament has no role to play in the removal of CAG, controller and auditor general of India. तो ऐसा हो सकता है कि रोल ना हो, इनकरेक्ट बता रहा है ये। भाई आप मुझे एक चीज बताओ, जो पार्लियामेंट का कोई रोल किसके रिमूवल में नहीं होता? जो चेयरमैन होते हैं ना यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के, uppsc के जो चेयरमैन होते हैं, इनको, इनके रिमूवल में नहीं होता कोई पार्लियामेंट का रोल, लेकिन कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के रिमूवल में पार्लियामेंट का रोल ऑफ कोर्स होता है। मैंडेटरी है पार्लियामेंट का रोल। हाई कोर्ट के जज हुए, आपके सुप्रीम कोर्ट के जज हुए, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल हुए, इन्हें रिमूव करने के लिए। ठीक है, 35, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, ये बताना है आपको। केंद्रीय अन्वेषण bureau, central bureau of investigation, ये ईयर मैचिंग दिया हुआ है तो आप बता दीजिए देख के कौन सा है। केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, भ्रष्टाचार निवारण कानून, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट और प्रवर्तन निदेशालय, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट। तो पहला ठीक है, पहला, दूसरा और तीसरा। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट का गलत दिया हुआ है, वो है आपका हम्म, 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 है क्या 1956, ये सही है। 36, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। The chairman and other members of the joint public service commission of for two or more states are appointed by the president of India. किसी राज्य में राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। The chairman and other members of the state public service commission in a state are appointed by the governor of the concerned state. संविधान के अनुच्छेद 318 के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है। Under article 318 of the constitution the member of the public service commission can be removed. राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा अन्य किसी सदस्य को उच्चतम न्यायालय की जाँच के पश्चात राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। The chairman and any other member of the state public service commission can be removed by the president after an inquiry by the supreme court. Incorrect बताना है आपको, तो सी हो जाएगा। देखो क्यों होगा सी, आर्टिकल कौन सा है ये? ये आर्टिकल्स अगर याद नहीं कर रखे तो बहुत ही गलत है। 317 है आर्टिकल हटाने के लिए। मैंने आपसे बताया था, अभी आप जब पॉलिटिकल लिस्टिंग वीडियो देखेंगे तो उसमें मैंने आपको ये वाले आर्टिकल सारे कराए हैं, ठीक है, बाकी ये बिल्कुल ठीक है सारे।
निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। मंडल आयोग का गठन वर्ष 1979 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व में जनता पार्टी की सरकार ने किया था। कब कॉन्स्टिट्यूट हुई थी मंडल कमीशन? 1979 में। मंडल आयोग ने 31 दिसंबर 1980 को अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी थी, फिर रिपोर्ट सबमिट करी और गठन अनुच्छेद 343 के अंतर्गत हुआ और अध्यक्ष बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे। तो बताइए इनकरेक्ट कौन सा है? भाई सी हो जाएगा ना इनकरेक्ट। मंडल कमीशन 340 में हुआ था, तो आर्टिकल 340 के अनुसार इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। बाकी देख लो प्लीज एक बार, ये बिल्कुल ठीक है, करके जाने हैं ये। चलिए 38, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था 1976 में। इस समिति में मुख्य रूप से मौलिक अधिकारों के साथ मौलिक कर्तव्यों को भी शामिल करने पर विचार किया था। तो कमेटी ने, कमेटी ने क्या कहा था? That inclusion of fundamental duties along with fundamental rights. Incorrect बताओ कौन सा है? कोई इनकरेक्ट नहीं है। सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, कमेटी 1976 याद रखना। चलो 39, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन दिसंबर 1974 में जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के प्रावधानों के तहत किया गया था। Central pollution control board was constituted in September 1974 under the provisions of the water prevention and control of pollution act 1974। केंद्र सरकार ने वर्ष 2000 में न्यायमूर्ति एम एन वेंकटचलिया की अध्यक्षता में संविधान की समीक्षा के लिए एक राष्ट्रीय आयोग नियुक्त किया था। A national commission to review the constitution was appointed by the central government under the chairmanship of Justice M N Venkatachaliah in the year 2000. Incorrect बताओ कौन सा है? कोई भी नहीं है इनकरेक्ट, ठीक है दोनों, और याद करो दोनों। और नेशनल कमीशन ने अपनी फाइनल रिपोर्ट सबमिट कब करी? 31 मार्च 2002 को, ठीक है, फाइनल रिपोर्ट जो सबमिट करी थी 2002 में। कौन सी? Final report. 40, निम्नलिखित में से संवैधानिक निकायों का चयन करें, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज चुननी है आपको। ये बहुत आता है सवाल, केंद्रीय वित्त आयोग, सेंट्रल फाइनेंस कमीशन, निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन, संसद का सचिवालय, सेक्रेटरीट ऑफ द पार्लियामेंट। बताइए कॉन्स्टिट्यूशनल कौन सी है इसमें से? सारी हैं कॉन्स्टिट्यूशनल। सेक्रेटरीट भी है, इस पे स्टार बना लो, ये तो सभी सही करके आएँगे, ये वाला देख के जाओ।
41 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 1966 में मोरारजी देसाई की अध्यक्षता में प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया गया था। 1966 में administrative reforms commission was constituted under the chairmanship of Morarji Desai. संसद में पहला लोकपाल विधेयक वर्ष 1966 में चौथी लोकसभा दौरान के दौरान पेश किया गया था। पहला लोकपाल बिल बोल रहा है 1966 में आया था। लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 के प्रावधानों के अंतर्गत लोकपाल संस्था का गठन मार्च 2019 में किया गया, ठीक है। और लोकपाल संस्था में एक अध्यक्ष और आठ सदस्यों का प्रावधान किया गया। आपको बताना है कौन सा गलत है। तो इसमें आपका बी हो जाएगा गलत। क्यों? जो पहला लोकपाल बिल था ना, वो पार्लियामेंट में कब आया था? वो आया तो था चौथी लोकसभा में ही, लेकिन चौथी लोकसभा का आपको कार्यकाल उसके लिए पता होना चाहिए। लिस्टिंग वीडियो में आपको ये सब कराया गया है। चौथी लोकसभा का कार्यकाल था 1968, ना कि 1966। तो बाकी ये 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 ठीक है बिल्कुल। चलिए 42 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। लोकायुक्त संस्था संस्थापित करने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य है। क्या? Lokayukta, first state MP. Uttar Pradesh के लोक आयुक्त अपनी रिपोर्ट राज्यपाल को सौंपते हैं। जो लोकायुक्त हैं उत्तर प्रदेश के, ही submits his report to the government. Uttar Pradesh के लोकायुक्त की पदधारण अवधि वर्तमान में आठ वर्ष है, मतलब कि term of office eight years. Uttarakhand वर्ष 2011 में लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला पहला भारतीय राज्य है, first Indian state to pass the Lokayukta bill in 2011 Uttarakhand. बताइए, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, थोड़ा ध्यान दीजिए इन पे आप, ठीक है। तो गलत कौन सा है? ए, ये मध्य प्रदेश नहीं है। बताइए कौन सा स्टेट है? है किसी को पता? महाराष्ट्र, नॉट मध्य प्रदेश। बाकी ये ठीक है, ये देख के जाओ। स्टेटमेंट्स अपने आप में ऐसी बनाई जा रही हैं जो आपको अच्छे से प्रिपरेशन करा दें। 43 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को समाप्त करने की सिफारिश राजमन्नार आयोग द्वारा की गई थी। बताइए पेपर ही कैसे देंगे फिर? <laughs> आईएएस और आईपीएस को अबॉलिश करने के लिए राजमन्नार ने, कमीशन ने राजनेताओं और अपराधियों के बीच साठगांठ की जांच के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में वोहरा समिति का गठन किया गया था। Vohra committee was constituted in the year 1993 to investigate the nexus between the politicians and the criminals. बताइए 43 का क्या आंसर हो जाएगा? तो ठीक है दोनों बातें, ये दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है, खासकर ये वाला पॉइंट, ठीक है, ध्यान रखो, ये सारी चीजें बड़ी जरूरी हैं।
चलिए 44 देखेंगे अब। मानवाधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 के माध्यम से उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम में संशोधन करके मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष से हटाकर या फिर सत्तर वर्ष की आयु जो जो भी पहले हो कितना कर दिया है अभी बोल रहा है। जो protection of human rights act है 2019 का, उसको अमेंड करके the term of the chairperson and the members of the human rights commission has been reduced from five years to what और the age of 70 years whichever is earlier. Four three to one. कितना कर दिया? तीन साल कर दिया है। याद रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि लेटेस्ट है ये। 45 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। भारत में नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा पारित एक विशिष्ट प्रस्ताव के द्वारा की गई थी, स्पेसिफिक रेजोल्यूशन से। योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा पारित एक विशिष्ट प्रस्ताव से द्वारा की गई थी। प्लानिंग कमीशन के बारे में भी सेम बात बोल रहा है, स्पेसिफिक रेजोल्यूशन, डेट देख लो बस। प्रधानमंत्री नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है, prime minister is the ex officio chairman of NITI Aayog. DD Basu ने वित्त आयोग एवं योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव दिया था। DD Basu had proposed the merger of finance commission and the planning commission. बताइए कौन सा गलत है? डी गलत है। पहले तो ये तीनों देखो, ये बहुत जरूरी है। नीति आयोग देखो, नीति आयोग की फुल फॉर्म मुझे कमेंट करके बताओ जरा, फुल फॉर्म क्या होती है नीति की। और ये डीडी बासु ने नहीं दिया था, ये पहली चीज तो देख लो। हाँ, प्लानिंग कमीशन देख लिया आपने, मार्च 50 में आया था, और पंडित जवाहरलाल नेहरू उसके पहले चेयरमैन थे, और प्राइम मिनिस्टर ही एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं किसके, नीति आयोग के। और ये डीडी बासु ने नहीं ऐसा कहा था, ये कहा था आपके एम वी माथुर ने। 46 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। राष्ट्रीय विकास प-, विकास परिषद के संबंध में, regarding the national development council, इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ बावन में की गई थी। यह एक संवैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। भारत के प्रधानमंत्री संस्था के अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं प्राइम मिनिस्टर, और नीति आयोग के सचिव राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के रूप में कार्य करते हैं। जो सेक्रेटरी है नीति आयोग के, he acts as a secretary to the national development council. Incorrect बताओ कौन सा है? तो इनकरेक्ट है बी। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थोड़ी है, ये ना तो कॉन्स्टिट्यूशनल है ना ही स्टैट्यूटरी है। और एनडीसी, एनडीसी में कौन-कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होते हैं, चेयरमैन या फिर हेड, सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, चीफ मिनिस्टर्स होते हैं हर स्टेट के, फिर आपके चीफ मिनिस्टर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं यूनियन टेरिटरीज के, और प्लानिंग कमीशन के मेंबर्स जो अब नीति आयोग है, और सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन कौन होते हैं? ये सेक्रेटरी होते हैं एनडीसी के, ये याद रखना। तो गलत सिर्फ ये है, संवैधानिक निकाय थोड़ी ना है ये, बस इतना ध्यान रखना। ये न तो संवैधानिक निकाय है और ना ही वैधानिक निकाय है, ये आपको ध्यान रखना है अच्छे से। अभी तो ऊपर देख के आए हो, ये स्पेसिफिक रेजोल्यूशन से आया था, ये स्पेसिफिक रेजोल्यूशन से आया था, तो फिर ये तो अपने आप ही ठीक कर देते कि सिर्फ ये गलत है बाकी ये ठीक है। लॉजिक लगाया करो, कई बार पेपर में होते हैं ऐसे सवाल जो किसी, अ, आंसर आपको मिल रहा होता है उसमें से।
47 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण में राज्यों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो है वो इसलिए बना था to ensure the participation of the states in the formulation of five year plans. Bharat में नियोजन के लिए सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था नीति आयोग है। The highest decision making body for the planning in India is NITI Aayog. और वित्त आयोग योजना, वित्त आयोग योजना आयोग और राज्य सरकारों के बीच एक समन्वयक के रूप में कार्य करती है। जो फाइनेंस कमीशन है ना, वो कोऑर्डिनेटर की तरह एक्ट करती है between planning commission and state governments. Correct बताओ कौन सा है? 47 का करेक्ट बताओ मुझे। ये सिर्फ पहला करेक्ट है। अब देखो ध्यान से सुनना है इसके ऑप्शंस। देखो ये ठीक है एनडीसी वाला, जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है ना प्लानिंग से रिलेटेड कंट्री में, वो एनडीसी है, वो नीति आयोग नहीं है, याद रखना। और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है जो कि इन दोनों के बीच में, आपके प्लानिंग कमीशन के बीच में और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में समन्वय लाती है। फाइनेंस कमीशन क्या करेगा इसमें? नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, ये इंपॉर्टेंट बॉडी है और ये करा दी गई है आपको, इसके बहुत सारे सवाल आ सकते हैं इस पे से, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अब 48, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। संविधान का अनुच्छेद 280 प्रत्येक पांच वर्ष के अंतराल पे एक वित्त आयोग के गठन का प्रावधान करता है। आर्टिकल 280 क्या कहता है? It provides for the constitution of a finance commission at an interval of every five years. वित्त आयोग का मुख्य कार्य केंद्रीय करों में केंद्रीय करों में से राज्यों के भाग तथा केंद्रीय द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली वित्तीय सहायता का निर्धारण करना है। The main function of finance commission is to determine the share of the state from the central taxes and the financial assistance given by the centre to the states. वित्त आयोग में एक अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होते हैं, मतलब एक chairman plus four other members. Bharat का मुख्य न्यायाधीश वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखता है। Chief justice of India place करते हैं हर recommendation made by the finance commission before each house of the parliament. Incorrect बताओ भाई, ये तो यार देखना, चीफ जस्टिस क्यों रखेंगे? चीफ जस्टिस का क्या काम है? कौन रखेंगे? प्रेसिडेंट साहब रखेंगे ना। चीफ जस्टिस का क्या लेना देना है फाइनेंस कमीशन से? तो लॉजिकल है। अब बाकी देख के जाना, 280 आर्टिकल बहुत जरूरी है। चलो 49, स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्री मंत्रिमंडल उन्नीस में निम्नलिखित में से किसे वित्त विभाग दिया गया था? ये बहुत जरूरी है। पहला कैबिनेट इंडिपेंडेंट इंडिया का, इंटरिम सरकार के मेंबर्स सब जरूरी हैं। डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस किसको दिया गया था? मौलाना अबुल कलाम आजाद को, जॉन मथाई को, आर के शनमुगम शेट्टी को, सरदार बलदेव सिंह को। ये क्वेश्चन गलत ना हो जाए किसी का भाई। आर के शनमुगम शेट्टी तो छूटते ही आंसर आना चाहिए। मौलाना अबुल कलाम आजाद को क्या दिया गया था? एजुकेशन। जॉन मथाई को रेलवे और ट्रांसपोर्ट, और सरदार बलदेव सिंह को डिफेंस। और ये फाइनेंस वाले हैं ही।
ठीक है, चलो 1946 में बनी अंतरिम सरकार में जोगिंद्र नाथ मंडल को निम्नलिखित में से कौन सा विभाग दिया गया था? जोगिंद्र नाथ मंडल को बताइए आंसर। विधि दी गई थी इनको, लॉ। और आपके वर्क्स माइंस वाला जो है, एनर्जी वाला, ये किसको दिया गया था? सी एच भाभा को। वित्त किसको दिया गया था? लियाकत अली खान, एल ए के, ऐसे याद कर लो। रेलवे और परिवहन 1946, अंडर इंटरिम सरकार की बात कर रहा है ये, सैंतालीस में देख लो फाइनेंस किसको दिया, शनमुगम चेट्टी को, यहाँ पे लियाकत अली को। और रेलवे और परिवहन यहाँ पे किसको दिया? आसफ अली को। ये याद रखना। और लॉ आपने देख ही लिया है, ये बहुत जरूरी है सवाल, बता दिया मैंने। चलो शगुन का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. K M Nambiar ने कहा था कि राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है। The emergency power of the president is a fraud with the constitution. और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 360 का अभी तक उपयोग नहीं किया गया, आर्टिकल 360 नहीं यूज हुआ है, ऐसा बोल रहा है ये। राष्ट्रपति शासन अधिकतम दो वर्ष के लिए लगाया जा सकता है, president's rule can be imposed for a maximum period of four two years. और अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन पहली बार पंजाब में वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में लगाया गया। President rule was imposed under article 356 for the first time in Punjab in the year 1951। गलत बताओ कौन सा है? सी गलत है भाई, राष्ट्रपति शासन दो थोड़ी, तीन साल तक लगाया जा सकता है ना, एक्सटेंड किया जा सकता है मतलब। और 360, 360 क्या कहता है भाई? फाइनेंशियल इमरजेंसी, ये गलती मत करना बस। तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, इनमें गलती ना हो जाए, ध्यान रखना। और ये भी ठीक है बिल्कुल। तो अब हम फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। देखो, राष्ट्रीय आपातकालीन जो इमरजेंसी है, नेशनल इमरजेंसी, उसके दौरान अनुच्छेद 14 और 15 को निलंबित नहीं किया जाता है। Article 14 and article 15 can not be suspended. राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल की समाप्ति तक बढ़ाया जा सकता है, लेकिन एक बार में केवल एक वर्ष के लिए। मतलब अगर नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है तो term of Lok Sabha can be extended till the end of the emergency but only for one year at a time. आपातकाल के दौरान किसी भी राज्य की विधानसभा का कार्यकाल संसद द्वारा बढ़ाया जा सकता है। The term of any state assembly can be extended by the parliament during emergency. और राज्यपाल की सलाह पर राज्य, राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। प्रेसिडेंट का जो रूल है, it can be imposed in the state on the advice of governor. आपको गलत बताना है कौन सा है, बताइए।
तो पहला गलत हो जाएगा ना, आपने कब सुना अभी क्या है चौदह? राइट टू इक्वालिटी है, इक्वालिटी थोड़ी ना, इक्वालिटी को तो सस्पेंड कर सकते हैं, किसको नहीं सस्पेंड कर सकते हैं? कौन से दो आर्टिकल्स हैं? बीस और इक्कीस, इनको नहीं कर सकते हैं सस्पेंड, ठीक है। और बाकी बातें देखिए ध्यान से पढ़ लीजिए, एक साल एक बार में, और स्टेट असेंबली बिल्कुल, और प्रेसिडेंट का रूल बिल्कुल गवर्नर की एडवाइस पे लगाया जा सकता है। चलिए 53, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट दी करेक्ट ऑप्शन। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, 352 नेशनल इमरजेंसी। यदि बाहरी आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह, युद्ध, आर्थिक संकट, आंतरिक अशांति का खतरा है तो भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है। और राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने की स्थिति में राष्ट्रीय, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। तो आपको बताना है सही कौन सा है इसमें से। तो देखिए पहला और तीसरा बिल्कुल ठीक है, दूसरा क्यों गलत है ध्यान से देखिएगा। जब एक्सटर्नल एग्रेशन है, आर्म्ड रिबेलियन है और इकोनॉमिक क्राइसिस है, और इकोनॉमिक क्राइसिस है, इंटरनल डिस्टर्बेंस नहीं, तब हो सकती है डिक्लेयर नेशनल इमरजेंसी, अदरवाइज नहीं। ठीक है, मतलब आंतरिक अशांति का ये, ये वाला हटा के ये तीन हो तब आप राष्ट्रीय आपातकाल राष्ट्रपति लगा सकते हैं, अदरवाइज नहीं लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। राष्ट्रीय आपातकाल घोषित करने के लिए अनुच्छेद तीन सौ बावन, मैंने आपको बताया तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ रटे होने चाहिए आपको। इसे एक माह के अंदर ही संसद की स्वीकृति मिल जानी चाहिए। It should get the approval of the parliament within one month. इसे संसद के दो तिहाई बहुमत द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। It should be approved by two third majority of the parliament. इसे संसद के विशेष बहुमत से वापस लिया जा सकता है। और कैसे विड्रॉ हो सकता है ये? स्पेशल मेजोरिटी से। आपको बताना है गलत कौन सा है। तो ये तो देखिए आसान सवाल है ये, ये गलत है। विड्रॉल के लिए स्पेशल मेजोरिटी नहीं चाहिए, withdrawal can be done through simple majority, साधारण बहुमत से वापस लिया जा सकता है। सिर्फ ये गलत है, ये दोनों बिल्कुल ठीक हैं। एक महीने में अप्रूवल, दो थर्ड मेजोरिटी अप्रूवल की, हटाने के लिए no special majority, only simple majority. 55 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। चुनावी सुधार के लिए सुझाव देने हेतु इंद्रजीत गुप्ता समिति का गठन वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया। Indrajit Gupta committee formed in the year 1998 to give suggestions for electoral reforms. Punchhi आयोग की सिफारिशों पर अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी। Interstate council was established on the recommendations of the Punchhi commission. और जून उन्नीस सौ तिरासी में न्यायमूर्ति आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था। A commission was constituted in June 1983 under the chairmanship of Justice R S Sarkaria. और सरकारिया आयोग ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। बता दीजिए गलत कौन सा है?
बी है गलत। देखिए इंद्रजीत गुप्ता पहले याद कीजिए, जो सही है उनको याद कीजिए। 1998 बिल्कुल ठीक है, अब मैं याद भी कराऊं आपको बैठ के। इंटर स्टेट काउंसिल पंछी आयोग की, किससे संबंधित थोड़ी है, इंटर स्टेट काउंसिल का संबंध है सरकारिया कमीशन से। ये सरकारिया कमीशन याद रखना, पेपर में पूछा जा चुका है यूपीएससी में भी एक बार। और जून 1983 में आर एस सरकारिया ने एक, आर एस सरकारिया की चेयरमैनशिप में एक गठन का फॉर्मेशन हुआ था और उसका जो ऑब्जेक्टिव था वो था सेंटर स्टेट रिलेशंस। ठीक है, मतलब उसका किस लिए था, केंद्र राज्य संबंधों को मजबूत करने के उपायों पर विचार करने के लिए। और उन्होंने रिपोर्ट सबमिट करी 1988 में, और इसके दो और मेंबर्स थे सरकारिया कमीशन के, बी शिवरमन और एस आर सेन। तो बी शिवरमन याद रखना plus S R Sen plus Sarkaria commission के तो हैं ही आर एस सरकारिया, याद रहेगा। तो ये थ्री मेंबर कमीशन था। चलो बढ़िया। 56 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अनुच्छेद 301 इसके अंतर्गत अंतर्राज्यीय व्यापार एवं व्यवसाय की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। Article 301 freedom to of interstate trade and commerce has been provided. सर्वोच्च न्यायालय केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय विवादों से निपटने के लिए मुख्य निकाय है। Supreme court is the main body to deal with financial disputes between the centre and the states. बताइए गलत कौन सा है? आसान है तो कोई गलत नहीं भाई, दोनों बातें बताओ क्या गलत है इसमें? कुछ भी नहीं। ये याद रखना, ये पॉइंट बहुत जरूरी है। ये तो देखिए आपको अनुच्छेद याद नहीं आ रहा तो आपने रिवाइज नहीं करा है ढंग से, लेकिन इस अगर ये नहीं पता बता पा रहे हैं तो कॉन्सेप्ट वीक है आपका। 57 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। संविधान के अंतर्गत भारतीय संघ का कोई भी राज्य सीधे विदेशी ऋण प्राप्त कर सकता है। कोई भी स्टेट है, it can obtain foreign loans directly. अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से लेकर दो सौ इक्यासी तक केंद्र सरकार तथा राज्यों के मध्य आर्थिक संबंधों की विवेचना की गई है। 268 to 281 the financial relations between the central government of the states have been discussed. भारतीय संविधान का भाग 12 केंद्र और राज्य के मध्य वित्तीय संबंधों का विवरण प्रस्तुत करता है। पार्ट 12 बोल रहा है it presents the financial relations between centre and states. सही बताओ कौन सा है? बी। पहली बात थोड़ी अटपटी नहीं लगी आपको? भाई कोई स्टेट नहीं ले सकती foreign loans directly. Foreign loans अगर देना है आपको, विदेशी ऋण प्राप्त करना है, तो वो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, केंद्रीय सरकार के से होते हुए ही प्राप्त करना पड़ेगा, उसी के माध्यम से प्राप्त करना पड़ेगा। तो फॉरेन लोन्स में सेंटर मेन है, स्टेट्स नहीं। और ये बिल्कुल ठीक है।
58 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Bharat में केंद्र राज्य संबंध इन चारों पर निर्भर करते हैं: संवैधानिक प्रावधान, परंपराएं और प्रथाएं, न्यायिक व्याख्याएं और बातचीत के लिए तंत्र। सेंटर स्टेट रिलेशंस किस चीज पर डिपेंड करते हैं? Constitutional provisions, conventions and practices, judicial interpretations and machinery for negotiation. भारतीय संविधान के भाग 11 में केंद्र और राज्यों के बीच विधायी संबंध अनुच्छेद 245 से लेकर 255 तक दिए हुए हैं। The legislative relations between the center and the states are provided under part 11 of the Indian Constitution from article 245 to 255. भारतीय संविधान के भाग 11 के अंतर्गत केंद्र और राज्य के बीच प्रशासनिक संबंध अनुच्छेद 256 से जो 263 तक दी गए हैं। वो बोल रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन। अब इन दोनों में से एक गड़बड़ है ना, ये तो पता लग ही गया होगा जब एक ही चीज पूछ रहा है दोनों में तो। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? पार्ट 11 से, हाँ आर्टिकल अलग हो जाएंगे ना, 256 से 263, आर्टिकल ध्यान से पढ़ना, 245 से 255, बताओ मुझे क्या हो जाएगा इसका आंसर। सारे सही हैं ये, ऐसे सोच समझ के देखना, आर्टिकल्स के आर्टिकल्स जरूर देखना। ये 245 से 255 कह रहा है, और पार्ट्स पढ़ाए हैं मैंने आप लोगों को, पार्ट्स पढ़ के फिर ढंग से देखना, उनके आगे आर्टिकल भी लिखे होते हैं, हमें वो देखने हैं, ऐसा नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलो 59, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? करेक्ट। सातवीं अनुसूची के अंतर्गत केंद्र और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण का उल्लेख किया गया है। सेवेंथ शेड्यूल में distribution of legislative powers between the centre and the states has been mentioned. और समवर्ती सूची के विषयों में केवल केंद्र सरकार ही कानून बना सकती है। Only central government can make laws on concurrent list. Bharat के संविधान ने संसद में अवशिष्ट शक्तियां निहित हैं। कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना इंडिया का, उसमें है रेसिड्यूरी पावर्स। बताइए कौन सा सही है भाई? तो ये तो पता लग रहा होगा गलत क्यों है। कॉन्करेंट लिस्ट में सेंटर प्लस स्टेट दोनों लॉज बना सकती है, यही तो मतलब है कॉन्करेंट लिस्ट का, समवर्ती सूची का, और ये ध्यान रखना। 60, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट the incorrect option. अनुच्छेद दो सौ उनचास राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से संबंधित है। Article 249 deals with legislative powers of the parliament with respect to the subjects of the state list. अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत राज्यसभा द्वारा पारित संकल्प जिसे द्वारा, जिसके द्वारा संसद को राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रहित में कानून बनेगा, बनाने का अधिकार दिया गया है, वह अधिकार छह महीने से अधिक समय तक लागू नहीं रहता है। जो रेजोल्यूशन पास करेगा अंडर 249 के अंडर, um, आर्टिकल 249 से राज्यसभा, by which the parliament is given the right to make laws in the national interest on the subject of the state list, that right does not remain in force for more than 6 months. और राष्ट्रपति को भारत के संविधान द्वारा अंतर्राज्यीय पर, अंतर्राज्यीय परिषद स्थापित करने का अधिकार दिया हुआ है। Who has been empowered by the Constitution of India to establish an interstate council? President. बताइए गलत कौन सा है? दूसरा गलत है। रीजन बताइए मुझे।
दूसरा क्यों गलत है? आप देखिए, जब 249 के अंडर कोई रेजोल्यूशन पास करेगी ना राज्यसभा, तो स्टेट लिस्ट पे सब्जेक्ट जो मेंशन्ड है उन पे लॉज बनाने के लिए, तो वो जो है वो एक साल से, मतलब तीन महीने से ज्यादा नहीं, वन ईयर, तो तीन महीने नहीं है, मतलब सॉरी छह महीने नहीं है, इट इज वन ईयर, एक साल। बाकी देख लो, ये बिल्कुल ठीक है और ये बिल्कुल ठीक है। ठीक है भाई, चलो। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? इनकरेक्ट पूछ रहा है। अंतर्राज्यीय परिषद एक संवैधानिक संस्था है, इंटरस्टेट काउंसिल कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा पांच क्षेत्रीय परिषदों, उत्तरी, दक्षिणी, केंद्रीय, पूर्वी और पश्चिमी का गठन किया गया था। Five zonal councils, northern, southern, central, eastern and western were formed by the act of parliament in 1956। वर्ष 1971 में उत्तर पूर्वी परिषद अधिनियम 1972 के अंतर्गत उत्तर पूर्व के राज्यों के लिए उत्तर पूर्वी परिषद का गठन किया गया था। 1971 में north eastern council was constituted. प्रत्येक क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष वित्त मंत्री होता है। Each zonal council is headed by the finance minister. तो ये तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत है, ये गलत है। कुछ चीजें बड़ी ऑब्वियस हैं और आपकी गलत हो रही हैं तो ठीक नहीं है। तो भाई क्षेत्रीय काउंसिल का जो जोनल काउंसिल है उसका हेड फाइनेंस मिनिस्टर कैसे हो सकता है? कौन होगा? होम मिनिस्टर। ठीक है, चलो 62, ये ऊपर की याद रखो। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत किसी भी पूर्वोत्तर राज्य के संबंध में विशेष प्रावधान नहीं दिए गए हैं? बहुत जरूरी है, हर साल आ रहा है यहां से question. Which of the following article special provisions has not been given with respect to any north eastern state? अब बताओ इसमें से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट का नहीं है, सारे पता होने चाहिए। क्या होगा इसका आंसर? डी होगा इसका। डी में किसके लिए प्रोविजन है? आंध्र प्रदेश के लिए, स्टेट ऑफ तेलंगाना। ठीक है, ये ए में किससे रिलेटेड है? पहले तो 371 बताओ किससे रिलेटेड है? महाराष्ट्र गुजरात से। 371 ए ये है नागालैंड से, ये बहुत जरूरी है आर्टिकल। बी किससे रिलेटेड है? असम से। ए बी ऐसा कर लो। और सी मणिपुर, और ये मैंने बता दिया नागालैंड, असम, मणिपुर, मतलब ये तीनों नॉर्थ ईस्ट के लिए हैं और ये आपका अलग है आंध्र प्रदेश के लिए। ये ना गलत हो जाए भाई। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। बहुत प्रैक्टिस करा रहे हैं हम लोग इसकी वजह से। अनुच्छेद प्रावधान राज्य के संबंध में विषय ए 371 एफ जी एच आई, ये बताओ, खुद देख के बताओ स्पेशल प्रोविजंस किस, किस कौन सा इनकरेक्ट है इसमें से। एफ, एफ गलत है। एफ क्या है? एफ सिक्किम है।
ठीक है, और एच क्या है बताओ जल्दी। अरुणाचल प्रदेश ठीक तो दिया हुआ है, जी मिजोरम ठीक तो दिया हुआ है, आई गोवा ठीक तो दिया हुआ है, और जे, जे पूछूं तो 371 जे, ये है कर्नाटका। तो ये, ये गलत हो गया, ये, ये ठीक है। एफ बता दिया सिक्किम है, याद कर लो यहीं पे, फिर याद करोगे मुझे पेपर में। 64 गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। The chief justice and the other जजेस of the high court are appointed by the president. अनुच्छेद 224 के अंतर्गत उच्च न्यायालयों में अतिरिक्त और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। Under article 224 there is a provision for the appointment of additional and acting जजेस इन द हाई कोर्ट्स। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्ते और सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की पेंशन संबंधित राज्य की संचित निधि द्वारा दी जाते हैं। अब देख लो क्या क्या consolidated fund of concern state से क्या क्या दिया जाता है। Salary allowances of the जजेस and pension to the retired जजेस ऑफ द हाई कोर्ट। और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवा, सेवानिवृत्ति की आयु 62 वर्ष है, रिटायरमेंट एज। बताओ गलत कौन सा है, जल्दी जल्दी जल्दी। सी है गलत। अब फर्क देखो क्यों। सैलरीज और अलाउंसेस दिए जाते हैं consolidated fund of the state से, ध्यान रखना, सैलरीज प्लस अलाउंसेस। पेंशन की अगर बात करें, ये बहुत जरूरी फैक्ट है इसलिए हमने टेस्ट में कवर करा है, ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दिए जाते हैं, सीएफआई से। और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से क्या दिया जाता है? आपके वेतन एवं भत्ते। लेकिन पेंशन जो है ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दी जाती है। रट लो इसको, मैं बार बार बता रही हूँ, बाकी याद कर लो, हाँ बाकी ठीक है। 65 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Doctor APJ Abdul Kalam ने भारत में चलित न्यायालय की परिकल्पना सबसे पहले दी थी। मोबाइल कोर्ट का जो आइडिया था वो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया था, ये ऐसा बोल रहा है। अनुच्छेद 233 के अंतर्गत जिला न्यायाधीश शब्द का उल्लेख किया गया है। The word district जज हैज बीन मेंशन्ड अंडर द आर्टिकल 233। न्यायाधीश एच आर खन्ना ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया था कि प्रत्येक उच्च न्यायालय में एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्य से होने चाहिए। मतलब हर हाईकोर्ट में ना एक वन थर्ड जजेस शुड बी फ्रॉम द अदर स्टेट। गुवाहाटी उच्च न्यायालय ने एक ही बार में 3 बार तलाक कहने से तलाक होने को गैर कानूनी माना है। Guwahati high court has considered divorce by pronouncing talaq 3 times in one go to be illegal. Incorrect बताओ। डी। ऐसा गुवाहाटी हाईकोर्ट ने नहीं माना था, ऐसा माना था इलाहाबाद हाईकोर्ट ने। और ये जरा देख लो, मोबाइल कोर्ट ये आ सकता है सवाल, और 223 आर्टिकल तो याद होने ही चाहिए आपको।
निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Babri Masjid Ram Janmabhoomi का विवाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया गया था, वह एक प्रकार का न्यायिक पुनरीक्षण मुकदमा था। क्या था? जुडिशियल रिव्यू सूट था वो। किस, किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित करते हुए अपना त्यागपत्र देता है। द जज of any high court gives his resignation while addressing the president. तीनों प्रकार के अधिकार, संवैधानिक अधिकार, संविधिक अधिकार और मौलिक अधिकार उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं। All the three types of rights, constitutional, statutory, fundamental, they come under the power of High Court to issue mandamus. बहुत बढ़िया क्वेश्चन। आंसर ये भी नहीं पता, पहला गलत है। ये आपका जुडिशियल रिव्यू सूट था, कौन सा था ये? टाइटल सूट था ये। कितना तो आया पेपर में, न्यूज में सबने देखा ये। ये एक प्रकार का टाइटल सूट था। क्या था ये बताओ जल्दी। स्वत्वाधिकार मुकदमा था ये, title suit. It was not न्यायिक पुनरीक्षण मुकदमा, नॉट जुडिशियल रिव्यू सूट। बाकी दोनों याद रखने आपको, ठीक है। चलिए तो 67 देखेंगे अब। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 1948 में गठित गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत नहीं आता है? Which of the following state does not come under the Guwahati High Court constituted in 1948? Assam, Sikkim, Mizoram, Arunachal Pradesh. बताइए आंसर। सेकंड नहीं आता, मतलब सिक्किम नहीं आता है। देखो गुवाहाटी उच्च न्यायालय में का जो प्रादेशिक क्षेत्राधिकार है, मतलब टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है, वो असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के लिए है। सिक्किम हाई कोर्ट ऑलरेडी, मतलब already in the sense Sikkim high court कब स्टैब्लिश हुआ? 1975। तो गुवाहाटी हाई कोर्ट के, और गुवाहाटी हाई कोर्ट कब आया था? ये 1948 में आया था। तो इसके अंडर जो आते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं, असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मतलब इसके साथ प्लस नागालैंड। चलिए 68, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। अनुच्छेद दिए हुए हैं 215, उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायालय होना, high court to the courts of record. 226, कुछ रिट जारी करने के लिए उच्च न्यायालयों की शक्ति, power of high courts to issue certain writs. और 223, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, appointment of acting chief justice. और 219, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक सामान्य उच्च न्यायालय की स्थापना, establishment of a common high court for two और मोर स्टेट्स। बताइए कौन सा गलत है? तो डी गलत है। क्यों? 219 क्या कहता है? ये आपकी शपथ के बारे में बात करता है। उच्च न्यायालयों के जो न्यायाधीश हैं उनके द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान, ओथ एंड अफर्मेशन, ये इसकी बात नहीं करता है। दो से ज्यादा की बात फिर कौन सा आर्टिकल करता है ये भी तो पता होना चाहिए। तो वो करता है आपका 231।
एक मिनट, ये ना पेन गड़बड़ कर रहा है। तो वो करता है आपका 231 ये। और ये जो है 219, ये जो बात कर रहा है ये कर रहा है ओथ की, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की, ठीक है, जजेस ऑफ हाई कोर्ट की, ये याद कर लो भाई। 69, पुडुचेरी निम्न में से किस उच्च न्यायालय के प्रादेशिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आती है? Puducherry comes under the territorial jurisdiction of which of the following high court? Kerala, Madras, Calcutta, Punjab, Haryana. बताओ, बढ़िया सवाल है भाई, मद्रास हाई कोर्ट के अंदर आती है, बस इतना ध्यान रखना। अब देखो केरला हाई कोर्ट ये स्टैब्लिश हुआ आपका 1956 में, और मद्रास हाई कोर्ट हुआ आपका 1862 में। कलकत्ता हाई कोर्ट कब हुआ? 1862 में, और पंजाब हरियाणा हुए थे 1875 में। ज्यूरिसडिक्शन की बात करें तो केरला हाई कोर्ट के अंडर केरला का ज्यूरिसडिक्शन आता है प्लस लक्षद्वीप का आता है। मद्रास के अंदर आपका तमिलनाडु का आएगा, जाहिर सी बात है भाई, मद्रास प्लस पौंडीचेरी का आएगा। कलकत्ता के अंडर आपका वेस्ट बंगाल का आएगा, और कौन किसका आएगा? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का आएगा। और पंजाब हरियाणा में आपका पंजाब हरियाणा प्लस चंडीगढ़ का आता है। तो ये याद रखना, ईयर भी बता दिए मैंने और किस किस के आते हैं जुरिस्डिक्शन ये भी बता दिए हैं। सत्तरवां क्वेश्चन, राज्य की विधायिका में शामिल तत्वों का चयन करें। Select the elements included in the legislature of the states. राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद जहां वो मौजूद हों, लेजिस्लेटिव काउंसिल, मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर। बताओ, तो 1 2 एंड 3 हो जाएगा। चीफ मिनिस्टर नहीं आता है लेजिस्लेटिव में। गवर्नर, लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल जहां पे भी वो हो। कौन से आर्टिकल के अंडर आता है ये पूछूं या बता दूं? चलो बता दूं, तुम भी क्या याद रखोगे। 168, ठीक है। चलो 71, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। अनुच्छेद 174 के अंतर्गत राज्य विधान परिषद का प्रावधान किया गया है। Provision of state legislative council 174। Vidhan Parishad की स्थापना या विघटन संसद विधि द्वारा तब कर सकती है जब संबंधित राज्य की विधानसभा इस आशय का संकल्प सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के 2/3 बहुमत से पारित करे। मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल कब स्टैब्लिश हो सकती है या कब डिसॉल्व हो सकती है? By parliament by law when the legislative assembly of the concerned state passes a resolution to this effect by a majority of the total number of members of the house and two-thirds of the members present and voting. Correct बताइए कौन सा है? बढ़िया सवाल है ये। देखिए दूसरा ही सही है और दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लो। आर्टिकल तो वैसे भी याद हो ही जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये आर्टिकल 174 नहीं है, ये आर्टिकल 171 है, 171, बस ये गलती है, ये 1 है।
ठीक है, चलो ये पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार बनाओ इसमें। 72 सही विकल्प का चयन करें, select the correct option. Article 169 इसके अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद बनाने के लिए प्रस्ताव पारित करने की अनुमति है। Under article 169 legislative assembly is allowed to pass a resolution to create a legislative council. अब uttar pradesh की विधान परिषद में कुल सदस्यों का एक दसवां भाग राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। Legislative council of uttar pradesh one tenth of the total members are nominated by the governor. राज्य विधान परिषद एक स्थायी सदन है, प्रत्येक दूसरे वर्ष इसका एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। जैसे स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है ये परमानेंट हाउस है। Every second year one third of its members retire. Answer सही कौन सा है? सारे सही हैं, देख लो क्यों। तो टर्म जो है ना मेंबर का कितने साल हो गया टर्म जो है, ये ऐसी तो पार्लियामेंट का भी तो है ऐसी। ये देखो सेकंड ईयर वन थर्ड, ये फट से इसे बदल देगा, यहाँ थ्री तीन लिख देगा, यहाँ दो लिख देगा, ऐसे कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी। और एक वन टेंथ को कौन करते हैं नॉमिनेट? आपके गवर्नर साहब। और 169 आर्टिकल आपको ध्यान रखना ही है। 73 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। राज्य विधान परिषदों में सीटों की संख्या, आते हैं सवाल नहीं आते हैं ऐसे, number of seats in legislative council. Andhra Pradesh, Bihar, Karnataka, Telangana, सही कौन कौन से हैं ये बताओ मेरे को। तो आपके इसमें से सही हैं बी, केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। क्यों? आंध्र प्रदेश में कितने हैं? ये 78 नहीं होगा, 58 होगा, इसको 58 करेंगे। बिहार 75, कर्नाटका 75, तेलंगाना 40, यूपी, यूपी के बताओ विधान परिषद में कितनी सीटें हैं यूपी में? 100। बस ये ध्यान रखना, यूपी जरूर ध्यान रखना। तो आंसर आपका बी हो गया। अब 74 पे आ गए हम, गलत विकल्प का चयन करना है, इनकरेक्ट ऑप्शन। अनुच्छेद 170 राज्य की विधानसभाओं में निर्वाचन का प्रावधान करता है, makes provision for the composition of the state legislative assemblies. किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या 60 होनी चाहिए। The minimum number of members of the legislative assembly of a state should be 60। किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 होनी चाहिए। मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए? 500। और किसी राज्य की विधानसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष होनी चाहिए। Minimum age to be the member of legislative assembly of a state should be 21 years. Incorrect बताओ। तो सिंपल से हैं क्वेश्चंस, 25 होनी चाहिए, 25 से तो कम चुनाव में तो है ही नहीं ना कहीं पे। तो और ये सब देखते रहो, 560 ऐसे तैयार कर लो उस क्वेश्चंस, बस क्या बोलते हैं जैसे आप फाइनल इस चारों स्टेटमेंट्स को यहीं पे इसी टेस्ट में तैयार कर लो और बस खत्म कर दो उसे।
75 निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? इनकरेक्ट पूछ रहा है। भारत का निर्वाचन आयोग भारत के प्रत्येक राज्य की विधानसभाओं के लिए चुनाव आयोजित करता है। Election commission conducts the elections to the legislative assemblies of each state of India. किसी राज्य के विधानमंडल के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित किसी भी समस्या का समाधान करने का अंतिम अधिकार राष्ट्रपति के पास है। मतलब प्रेसिडेंट फाइनल अथॉरिटी है to decide any question relating to the disqualification of the members of the legislature of a state. सही बताओ कौन सा है? गलत पूछ रहा है, सॉरी। सेकंड, भाई स्टेट लेजिस्लेचर में प्रेसिडेंट के पास नहीं है अथॉरिटी, राज्यपाल के पास है, आपके गवर्नर साहब के पास है, ठीक है। और ये ठीक है बिल्कुल। 76 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। किसी राज्य का विधानमंडल उस राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना के लिए उत्तरदायी होता है। मतलब लेजिस्लेचर जो है किसी स्टेट का, it is responsible for the establishment of the contingency fund of that state. किसी राज्य की संचित निधि का संचालन उस राज्य के विधानमंडल द्वारा किया जाता है। The consolidated fund of a state is operated by the legislature of that state. किसी राज्य के विधानमंडल के किसी भी सदन की बैठक गठित करने के लिए गणपूर्ति 50 सदस्यों या सदन की कुल संख्या की सदस्य का संख्या का दसवां हिस्सा है, मतलब one tenth of the total number of house या कोरम के लिए। लेजिस्लेचर की बात हो रही है, सब पार्लियामेंट की नहीं हो रही है। कितना? 50 मेंबर या फिर वन टेंथ। बताओ मेरे को इसमें से गलत कौन सा है, बताओ बताओ बताओ। ये तीसरा गलत है। देखिए 50 नहीं चाहिए, मेंबर शुड बी 10 और या फिर वन टेंथ, मतलब दसवां हिस्सा, समझ गए ना? तो ये, ये 50 गलत है, बाकी दोनों देखो बिल्कुल ठीक है। कंटिजेंसी फंड, कंसोलिडेटेड फंड, दोनों याद रखना। 77 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष त्यागपत्र देना चाहता है तो उसे अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष के समक्ष समक्ष प्रस्तुत करना होगा। Speaker of the legislative assembly wants to resign, he has to submit his resignation letter to the deputy speaker. राज्य विधानसभा के सत्रावसान का आदेश राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। प्रोरोगेशन जो है ना स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की, वो ऑर्डर गवर्नर देते हैं। राज्य विधानसभा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्य विधान परिषद के सदस्यों तथा राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग ले सकती है। The state legislative assembly can participate in the election of the president, vice president and the members of the state legislative council and the members of the Rajya Sabha. बताइए क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा ए, केवल पहला और दूसरा। क्यों तीसरा क्यों गलत है? देखो जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है ना, वो पार्टिसिपेट कर सकती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन के लिए, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए और आपकी मेंबर्स ऑफ द राज्यसभा के लिए, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट नहीं है इसमें, बाकी ये ठीक है बिल्कुल। ध्यान दो, स्टेटमेंट पढ़ना बहुत जरूरी है ध्यान से। 78 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। किसी राज्य के मुख्य सचिव की नियुक्ति उस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है, चीफ सेक्रेटरी की बात कर रहा है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ मुख्यमंत्री के दायित्वों को परिभाषित करता है। 167 defines the duties of the chief minister. राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन और भत्ते संबंधित राज्य के विधानमंडल द्वारा तय किए जाते हैं। सैलरीज और अलाउंसेस जो है ना ministers of the state government के, they are decided by the legislature of the concerned state. Incorrect बताओ कौन सा है? कोई इनकरेक्ट नहीं है, तीनों बातें बिल्कुल ठीक हैं और याद करने योग्य हैं। ठीक, 79 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। किसी राज्य की मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स, और इसमें chief minister plus council of ministers included रहेंगे, इट शुड नॉट एक्सीड 15%। किसी राज्य के मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या 12 से कम नहीं होनी चाहिए। टोटल जो है ना मिनिस्टर्स का, वो it should not be less than 12। और आपका मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, chief minister is appointed by the governor, और मंत्री परिषद के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की सलाह पर की जाती है। Other ministers of the council of ministers are appointed by the governor on the advice of the chief minister. बताओ भाई, सही है सारी बातें, बहुत जरूरी। 15% वाला क्लॉज याद रखना, 12 नंबर याद रखना, 15% वाला क्लॉज याद रखना, और ये तो दोनों आसान थे, कोई दिक्कत है ही नहीं इसमें तो, ये दोनों याद रखना बस। 80 सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को पहली बार, पहली बार में 3 महीने में के लिए रोक सकती है। मतलब ऑर्डिनरी बिल है कोई तो उसको लेजिस्लेटिव काउंसिल 3 महीने के लिए रोक लेगी। विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को केवल 1 महीने के लिए रोक सकती है यदि इसे विधानसभा द्वारा पुनः पारित किया गया है। मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल डिले कर सकती है ऑर्डिनरी बिल को 1 मंथ के लिए, if it is repassed by the legislative assembly. Vidhan Parishad केवल 14 दिनों के लिए धन विधेयकों को रोक सकती है। लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो डिले कर सकती है मनी बिल को सिर्फ 14 डेज के लिए। बताइए कौन सा सही है? सही है सारे, ये ध्यान रखना, ठीक है। 197 है आर्टिकल, आर्टिकल 197। आप ध्यान रखिएगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल 3 मंथ महीने के लिए, फिर 1 महीने के लिए अगर रीपास हो गया है, और 14 दिन के लिए मनी बिल को डिले कर सकती है, और ऑर्डिनरी बिल को टोटल आपका च-, 4 महीने, 4 महीने हो गए ना, 3 महीने पहली बार में, और फिर दोबारा अगर पुनः पारित हो गया तो 1 महीना, तो 3 प्लस 1 4 हो गया, और 14 दिन। ये धन विधेयक की बात हो रही है, मनी बिल की बात हो रही है। ऐसे याद रखना चीजें।
81 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। क्षेत्रीय परिषद मुख्यालय, जोनल काउंसिल हेडक्वार्टर्स, उत्तर, उत्तरी क्षेत्रीय परिषद दिल्ली, नदरन, मध्य सेंट्रल इलाहाबाद, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद ईस्टर्न कोलकाता, पश्चिमी आपका वेस्टर्न भोपाल। बताओ गलत कौन सा है? 81 का आंसर बताओ क्या है? 81 का आंसर आपका डी है। पश्चिमी का कहाँ पे है? वेस्टर्न का भोपाल नहीं है, इट इज इन मुंबई। ये सही है, ये सही है, ये सही है। और आपका क्या बचा इसमें? सदरन बचा। साउथ का और देख लो कहाँ पे है, कहाँ पे, यहाँ लिख देती हूँ। साउथ का है आपका चेन्नई। 82 निम्नलिखित में से किस जल विवाद न्यायाधिकरण में अधिकतम संख्या में राज्य शामिल हैं? मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेट्स इसमें से किसमें है? देखो कितना बड़ा क्वेश्चन है। गोदावरी, नर्मदा, रावी, व्यास, कावेरी। अब अगर ये पता है ना किसमें कितने हैं तो ये बता सकते हो आप लोग। गोदावरी में है सबसे ज्यादा स्टेट्स। वाटर डिस्प्यूट्स ट्राइब्यूनल में सबसे ज्यादा स्टेट शामिल पूछ रहा है तो वो गोदावरी वाले में है। देखो कैसे, गोदावरी वाला जो है आपका वो कब बना? 1969 में बना। नर्मदा वाला कब बना? 1969 में बना। पेन थोड़ा मोटा किया जाए। फिर आपका रवि ब्यास वाला कब बना? 1986 में बना। और कावेरी 1990 में बना। अब किसमें कितने इंक्लूडेड हैं ये देख लो। गोदावरी में कौन कौन से हैं स्टेट्स इन्वॉल्व्ड? महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा। अब यहाँ लिखे नहीं जाएँगे सारे, आप लोग ऐसे ध्यान रखो। नर्मदा में आपके राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। रवि व्यास में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान। और कावेरी में कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी। तो गोदावरी में कितने हो गए? 5 स्टेट्स हो गए टोटल, 5 स्टेट्स इन्वॉल्व। ये याद रखना है आपको सारे के सारे। 83 निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समानता के सिद्धांत को भारतीय संविधान के मूल ढांचे के तत्व के रूप में घोषित किया गया था? In which of the following case the principle of equality was declared as the element of the basic structure of the Indian Constitution by the Supreme Court? Namit Sharma, M Nagaraj और कुमार पद्म प्रसाद केस, भीम सिंह जी केस। बताओ। तो एम नागराज में था ऐसा प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी की बात। देखो नमित शर्मा कब आया था? 2013 में। ये आपका फ्रीडम और डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल से रिलेटेड था, ठीक है, और मतलब जैसे व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा। एम नागराज कब आया? ये 2006 में आया, प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी जो पूछा है। कुमार पद्म प्रसाद कब आया? 1992 में आया। इसने बात की थी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की, न्यायपालिका की स्वतंत्रता की। और भीम सिंह जी मामला कब आया? ये आपका 1981 में आया। इसने बात की थी आपकी वेलफेयर स्टेट की, कल्याणकारी राज्य की, सामाजिक आर्थिक न्याय की, सोशल इकोनॉमिक जस्टिस की, ठीक है। चलो तो एटी फोर्थ पे आ गए हैं अब हम, देख लीजिए। केशवानंद भारती मामला जो था 1973 में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निम्नलिखित में से किन तत्वों को भारतीय संविधान के मूल ढांचे का तत्व घोषित किया गया था? बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन की बात हो रही है, जब भी ये आएगा तो आपको केशवानंद भारती केस 1973 याद रखना ही रखना है। तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्तियों का पृथक्करण, भारत की संप्रभुता और एकता, sovereignty and unity of India, कल्याणकारी राज्य बनाने का जनादेश, mandate to build a welfare state, संसदीय प्रणाली, पार्लियामेंट्री सिस्टम, न्यायिक समीक्षा, जुडिशियल रिव्यू। तो आसान है, तो बता सकते हैं आपके कौन कौन से एलिमेंट्स इंक्लूडेड होंगे आपके बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन में, तो कौन कौन से होंगे बताइए मुझे आप। देखिए इसमें जुडिशियल रिव्यू वाला पार्ट नहीं आया था यहाँ तक 1973 तक, तो ये केवल आपका बी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो बस इतना आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। आप मुझे बताइए बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन में जुडिशियल रिव्यू आता है या नहीं आता है, ये आप मुझे बताएंगे। ये फिलहाल बात हो रही है 1973 केस के हिसाब से, तो ये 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 सब है इसमें। केस ध्यान रखना है आपको। अभी हाल ही में इनका देहांत हुआ है केशवानंद भारती जी का, पिछले साल शायद, तो तब भी ये न्यूज में थे। तो ये वाले जो केस है ये हमेशा ही खैर न्यूज में रहता है, ये इंपॉर्टेंट भी है। 85 संसद के साधारण बहुमत द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान संशोधित नहीं किया जा सकता है? Which of the following provision is not amended by simple majority of parliament? राज्यों में विधान परिषदों का उन्मूलन या निर्माण, अबॉलिशन और creation of legislative councils in the states, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, directive principles of state policy, संसद में गणपूर्ति, कोरम इन पार्लियामेंट, संसद और राज्य विधानसभाओं के चुनाव, elections to parliament and state legislatures. तो टाइप्स ऑफ मेजोरिटीज देखिए अभी मैं आपको यहाँ पे नहीं समझा सकती हूँ ये सारी चीजें, सर का एक वीडियो है आप उसमें देख लीजिए, क्योंकि इसमें फिर बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है अगर मैं हर एक चीज आपको यहीं पे समझाने लगूं तो। तो और अगर आपको समझना है तो मैं अलग से एक वीडियो बना के डाल दूंगी, सारी मेजोरिटी उसमें समझा के। तो आप फिलहाल मुझे बताइए 85 का क्या आंसर होगा? नहीं किया जाता, तो 85 में आपका आ जाएगा बी, डीपीएसपी। आसान था ये तो वैसे। भाई आप मुझे एक बात बताइए, डीपीएसपी बहुत बड़ी चीज है, तो इसके लिए आपको स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होगी पार्लियामेंट की, सिंपल मेजोरिटी से थोड़ी ना कर देंगे आप अमेंड। 86 1999 में गठित वर्मा समिति द्वारा निम्नलिखित में से किस अधिनियम का प्रावधान नहीं किया गया था? Which of the following act has not been provided by the Verma Committee constituted in 1999? राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम 1971, protection of civil rights act. एक मिनट, यहाँ पे ये अलग-अलग दिए हुए हैं ना, ये 1950 और अनलॉफुल एक्टिविटीज, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट, और 1972 का वन जीव संरक्षण अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, और 1980 का वन संरक्षण अधिनियम। आपको बताना है कौन सा नहीं आया था। तो पहले आप बताइए एक बार जरा। तो इसमें से सारे सही हैं, कोई भी आंसर इसका गलत नहीं है एक्चुअली, सारे ही ठीक हैं। वर्मा कमेटी के अंदर सारे के सारे ही आए थे। तो ये जो है ना आपका, ये 1955 है, दिस इज करेक्ट। बाकी आप ये देख लीजिए, ये देख लीजिए और ये देख लीजिए, तो कोई भी आंसर इसका इनकरेक्ट नहीं है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए, वर्मा कमेटी का ईयर याद रखिएगा 87। निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की श्रेणी में आते हैं? कौन कौन से आर्टिकल्स हैं that come under the category of directive principles of state policy? मैंने आपको बताया है 1 से 51 तक आर्टिकल आपके मुंह जबानी याद होने चाहिए आपको। तो बता देंगे आप, इनमें से नहीं बता पाएंगे, बताइए मुझे। सारे आते हैं भाई। और ये क्या क्या कहते हैं मैं आपको बता देती हूँ। 39 ए क्या कहता है? Equal justice, free legal aid, equal justice की बात करता है ये। 44 तो सभी को पता है दुनिया में, मुझे लगता है। 44 क्या कहता है भाई? यूसीसी। 50 separation of judiciary from executive, judiciary और एग्जीक्यूटिव अलग अलग होंगे, ऐसे समझ जाना मैं क्या कह रही हूँ। और 51 वाला इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी की बात करता है। ये याद करो सारे। 88 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1944, आपको बताना सही ईयर मैच्ड है या नहीं। बंधुआ श्रम पद्धति उन्मूलन अधिनियम 1976, bonded labour system abolition act, औद्योगिक विवाद अधिनियम, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट, कर्मकार प्रतिकार प्रतिकर अधिनियम, वर्कमैन्स कॉम्पेंसेशन एक्ट। बताओ मुझे इनकरेक्ट वाला बताओ। ए कौन से साल का है ये? मिनिमम वेजेस एक्ट कौन से साल का है? ये 1948 का है। ये सही है सारे। 89 भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन से कार्यक्रम शुरू किए गए थे? Which of the following programme had been launched under the fundamental duties of the Indian Constitution? सामुदायिक सामुदायिक विकास कार्यक्रम, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम, ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, मिनिमम नीड्स प्रोग्राम, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, इंटीग्रल रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। बताओ कौन से शुरू करे गए थे? क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, इनमें से कोई नहीं स्टार्ट हुआ था। अब आप ये देखो कि directive principles of state policy ने क्या क्या स्टार्ट किया था।
ये फंडामेंटल ड्यूटीज थोड़ी स्टार्ट करेंगे। अगर आपने थोड़ी सी भी Polity पढ़ी है तो जो डीपीएसपी है उनको एनफोर्स करने के लिए, क्योंकि खुद एनफोर्स नहीं हो सकते, इनको एनफोर्स करने के लिए गवर्नमेंट प्रोग्राम चलाती है, एक्ट्स लाती है, क्योंकि ये जस्टिसेबल नहीं है, नॉन जस्टिसेबल है। तो इनको स्टार्ट करने के लिए कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आया, जैसे कि ये आया था 1952 में, फिर ड्रॉट प्रो एरिया वाला 1973 में स्टार्ट करा, फिर मिनिमम नीड्स वाला करा 1974 में, और इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट किया 1978 में। और बाकी मैं आपको बताऊँ, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999 में लेके आए थे, संपूर्ण ग्रामीण, और सबसे important national rural employment guarantee programme आया था 2006 में, और इसका नाम बदल के मनरेगा हुआ। आप मेरे को कमेंट करके बताएँगे कब हुआ। तो ये फंडामेंटल ड्यूटीज को इफेक्ट देने के लिए थोड़ी ना स्टार्ट हुए थे, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को एनफोर्स करने के लिए स्टार्ट किए गए थे प्रोग्राम्स। मनरेगा भी उनमें से ही एक है। आप मुझे ईयर कमेंट करके बताइए जरा। 90 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 है, right, right against, against exploitation. So धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to freedom of religion article 17। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार अनुच्छेद 29, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 31। अब बताइए, बता देंगे नहीं बता देंगे? तुरंत देखते ही आंसर आना चाहिए ए, भाई ये बिल्कुल गलत है, ये आर्टिकल 32 है, है कि नहीं? तो बस बाकी ठीक है बिल्कुल, ये तो सारे रट लो बिल्कुल। राइट टू इक्वालिटी किसमें से किसमें से कितने तक आता है? 14 से 18, फ्रीडम 19 से 22, एक्सप्लोइटेशन वाला 23 से 24, और फ्रीडम ऑफ रिलीजन 25 से 28, कल्चरल एजुकेशनल 29 से 30, और प्रॉपर्टी आर्टिकल 31 है, और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज आर्टिकल 32 था मतलब। ठीक है, तो ये ऐसे सवाल मत गलत करके आना, मैंने बताया है, फिर से कह रही हूं, 1 से 50 आर्टिकल रटे होने चाहिए। चलिए 91, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, करेक्ट ऑप्शन आ गया फिर से वही क्वेश्चन जो मैं बता रही हूं आपको। अनुच्छेद 14 कानून के समक्ष समानता, क्वालिटी बिफोर लॉ। 17 अस्पृश्यता का उन्मूलन, अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। 18 टाइटल्स वाला, 21 है शिक्षा, 29 अल्पसंख्यक। बताइए सही विकल्प बताइए आप मेरे को, सब सही है, रटो बैठ के इन्हें अच्छे से। 92 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। समितियाँ और अध्यक्ष, वित्त एवं कर्मचारी समिति, फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी, कौन? राजेंद्र प्रसाद। प्रत्यायक समिति, क्रेडेंशियल समिति, उषानाथ सेन। सदन समिति, हाउस समिति कमेटी, पी बी पताभी सीतारामैया। कार्य संचालन समिति, order of business committee, doctor K M Munshi. गलत बताओ कौन सा है।
बी गलत है। ये समझ में आ रहा है किसकी है ये? इस जो समितियाँ हैं किसकी दी हुई हैं? संविधान सभा की छोटी समितियाँ दी हुई हैं ये, कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की माइनर कमिटीज। फाइनेंस और स्टाफ राजेंद्र प्रसाद ठीक है। प्रत्याग की कमेटी बताओ कौन थी, किसकी थी? Credentials committee Alladi Krishnaswami Ayyar, Alladi Krishnaswami Ayyar A K A, ऐसे याद कर लो। सदन समिति ठीक दिया हुआ है, कार्य संचालन ठीक दिया हुआ है। और जो ये उषानाथ सेन है, इनकी जो समिति थी, इसको मैं यहाँ लिख देती हूँ, ये ऐसे करके, ये थी आपकी प्रेस गैलरी कमेटी। कौन सी? प्रेस दीर्घा समिति, ठीक है, प्रेस, बस प्रेस से याद कर लो। बढ़िया। 93 प्रारूप समिति के संबंध में गलत विकल्प का चयन करें। Select the incorrect option regarding drafting committee. सबसे इंपॉर्टेंट यही थी। यह समिति उन्नीस, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को गठित की गई थी। इसमें सात सदस्य थे, सेवन मेंबर्स। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस समिति के अध्यक्ष थे, चेयरमैन। टी टी कृष्णमाचारी ने बी एल मित्र का स्थान लिया था, जिन्होंने खराब स्वास्थ्य के कारण इस्तीफा दे दिया था। बताइए 93 का आंसर डी है इसका आंसर। देखो प्रारूप समिति की स्थापना सही हुई बिल्कुल। भीमराव अंबेडकर अध्यक्ष थे, बाकी के मेंबर सुन लो। N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Ayyangar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla और एन माधव राव। इन्होंने बी एल मित्र का स्थान लिया था, जिन्होंने खराब स्वास्थ्य के कारण इस्तीफा दे दिया था। तो टी टी कृष्णमाचारी तो ऑलरेडी मेंबर थे ही, नहीं मेंबर नहीं थे, इ, ये, इनकी जगह आपके ये हैं, क्या बोलते हैं, माधव राय, मा, माधव राव अलग हो गए, टी टी कृष्णमाचारी थे और इनकी जो, इन्होंने डीपी खैतान का स्थान लिया था, जिनकी मृत्यु हो गई थी। फिर ये भी थे पर उन्होंने डीपी खैतान का स्थान लिया था, ठीक है। चलो 94 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। संविधान सभा के लिए मसौदे तैयार करने के उद्देश्य से 8 जुलाई 1946 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा एक विशेषज्ञ समिति नियुक्त की गई थी, एक्सपर्ट्स कमेटी। किस लिए? For the purpose of preparing material for the constituent assembly. जैसे हम आपके लिए मटेरियल बना रहे हैं ना, तो हमारे एक्सपर्ट कमेटी काम कर रही है इस पे। इस विशेषज्ञ समिति में 8 सदस्य थे। Experts committee consisted of 8 members. इस विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। बताओ सही, सही जवाब, सारे सही हैं। अच्छा सवाल है, कम देखा होगा आपने वाला सवाल, अच्छे से इसको प्रिपेयर करके जाओ। अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। सदस्यों के नाम सुन लीजिए, M Asaf Ali, K M Munshi, N Gopalaswami Ayyangar, K T Shah और doctor D R Gadgil, Humayun Kabir और के संथनम। ये सब थे, 8 मेंबर्स थे। 8 ही याद रखना, वैसे मेंबर्स तो मुश्किल ही पूछेगा, और अध्यक्ष का नाम तो याद रखना ही है आपको। 95 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, select the incorrect option. Prem Bihari Narayan Raizada भारतीय संविधान के सुलेखक थे, कैलीग्राफर।
ये सवाल कौन बनेगा करोड़पति में आया था, ये वाले इल्यूमिनेशन कैलीग्राफी पे। बेहुर राम मनोहर सिन्हा ने प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा सुलेखित मूल प्रस्तावना को प्रकाशित, सुशोभित और अलंकृत किया था। समझ गए? इल्यूमिनेट किया था, ब्यूटिफाई किया था, ऑर्नामेंट किया था। मतलब अधिकारी बनो ना बनो, करोड़पति बन सकते हो इतनी पढ़ाई करके। मूल संविधान के हिंदी संस्करण का सुलेखन वसंत कृष्ण वैद्य द्वारा किया गया था। Calligraphy of the Hindi version of the original constitution was done by Vasant Krishna Vaidya. Answer please. गलत है ही नहीं इनमें से कोई, सारे ठीक हैं, ये रटो इसे। कैलीग्राफी हिंदी वर्जन की कौन? वसंत कृष्णा वैद्य। ये नाम थोड़े से याद रखो यार, वसंत को कृष्ण वैद्य, फिर बिहोर राम मनोहर सिन्हा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, ये तीनों नाम याद रखो। नाइन्टी सिक्स, अब तो हंस दो, खत्म होने वाला है सेशन। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 1935 का भारत सरकार अधिनियम, राज्यपाल का कार्यालय का किससे क्या बोरो किया है? ऑफिस ऑफ गवर्नर। ब्रिटिश संविधान, राष्ट्रपति का महाभि-, महाभियोग, इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, अमेरिकी मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स और आयरिश राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। आंसर बताओ। बी है। ये राष्ट्रपति पर महाभियोग कहां से लिया है बताओ जरा मुझे। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से कैबिनेट सिस्टम और बाइकैमरलिज्म लिया गया है, समझे? क्या लिया गया है? मन-, मंत्रिमंडल प्रणाली और द्विसदनवाद। आप मुझे बताएंगे इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट कहां से लिया गया है? इसी में आंसर, चलो इतना बता दिया, बाकी ठीक है सारे। 97, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। वही कनाडा का संविधान, केंद्र द्वारा राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति, appointment of state governors by the centre, Australia से संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, ज्वाइंट सिटिंग, जर्मनी के वीमर से समवर्ती सूची, कॉन्करेंट लिस्ट, और रूस के संविधान से प्रस्तावना में न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक का आदर्श, ideal of justice, social, economic and political. बताओ। सी, वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया है? Suspension of fundamental rights during emergency. Concurrent list और संसद के दोनों सदनों की बैठक ऑस्ट्रेलिया से ली है, यहां से नहीं लिया है, तो बस ये गलत दिया हुआ है, बाकी ठीक है। 98, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। ये पार्ट्स दिए हुए हैं। पार्ट 8 अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र, scheduled and tribal areas, ninth panchayat, nine A नगर पालिका म्यूनिसिपैलिटीज, नाइन बी सहकारी समितियां। गलत बताओ कौन सा है? सिर्फ पहला गलत है। भाग एट में, आठ में क्या दिया हुआ है? भाग 8 में यूटीज दी हुई हैं, ठीक है, और अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र किसमें दिए हुए हैं? ये जो पूछा गया है टेंथ में, बाकी ठीक है बिल्कुल। चलिए, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 1935 के भारत सरकार अधिनियम के प्रावधानों के तहत 1921 में पहली बार लोक लेखा समिति की स्थापना की गई थी। Public accounts committee was set up first in 1921 under the provisions of government of India act of 1935। तत्कालीन वित्त मंत्री जॉन मथाई की सिफारिश पर 1950 में पहली प्राकलन समिति का गठन किया गया था, पहली एस्टिमेट्स कमेटी। तो बताओ कौन सा गलत है? ए गलत हो जाएगा, पहला गलत है। क्यों? देखो, पब्लिक अकाउंट कमेटी पहली बार सेटअप हुई 1921 में, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंडर नहीं, गवर्नमेंट ऑफ कौन से एक्ट के अंदर ये था आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाला। और अभी फिलहाल इसमें कितने मेंबर्स हैं आप जानते हैं, इसमें 22 मेंबर्स हैं और इसमें से आप 15 लोकसभा से आते हैं और 17 राज्यसभा से। एक मिनट, 22 मेंबर्स हैं, 15 और 7, सॉरी 17 नहीं, 15 आते हैं लोकसभा से, 7 आते हैं राज्यसभा से। ये हुई आपकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। एस्टिमेट कमेटी 1950 में ठीक दिया हुआ है बिल्कुल, जॉन मथाई के रिकमेंडेशन पे, तब तब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे। अभी इसके पास 25 मेंबर थे, लेकिन 1956 में इसकी मेंबरशिप हो गई 30, तो प्रेजेंट मेंबरशिप है 30 और सबके सब लोकसभा से हैं एस्टिमेट के, प्राकलन समिति के, 22 और 30, दोनों समितियां इंपॉर्टेंट है, सवाल इन पे से ही आता है ज्यादातर। चलो, ये आपका सौवा क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? राज्यसभा की सीटों का आवंटन, number of seats in Rajya Sabha, तो ये तो बताओ कौन सा गलत है? ए गलत है। झारखंड में 6 हैं, बाकी पंजाब में 7 हैं और आपका असम में 7 हैं, तेलंगाना में 7 है, यूपी की और देख लो कितनी है, 31। देखा क्या बढ़िया क्वेश्चन है, सारा सात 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 करके याद कर लो। झारखंड की 6 हैं, एक कम। ठीक है भाई, तो सेशन हमारा खत्म होता है यहाँ पे। उम्मीद करती हूँ आपने पार्टिसिपेट किया है अच्छे से, सारे आपने सवालों के जवाब देने की कोशिश की है। जो आपको नहीं आता है, देखिए ये आपका दायित्व बनता है कि आप उस चीज को ढूंढें, सर्च करें। ठीक है, नीचे कमेंट नहीं करें उल्टे सीधे, जो चीज पॉजिटिव आपको दी जा रही है उसको पॉजिटिवली ही लें। ठीक है, और हमारे इस सब की पीडीएफ के लिए या टेस्ट सीरीज देने के लिए आप ये हमारे पेड ग्रुप पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये सब नंबर्स आपके सामने हैं। And wish you all the best. अच्छे से पढ़ाई कीजिए, टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट कीजिए, पेपर नजदीक है, पेपर डेफिनेटली क्लियर हो सकता है, हर साल होता है बच्चों का। और बस मौज करते रहिए। बाकी तो बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice time.